और आज अबन स्टार्ट कर रहे हैं फोरेक्स का वन अफ प्रोस्ट इम्पोर्टेंट एंड चैलेंजिंग टॉपिक्स और इस गाइज फोरेक्स करंशी ओप्शिंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फोर्डी एग्जामिनेशन आइन वालोड फुडेंट जो इनको यूज्वल यह ओप्शन में छोड़ देता है क्योंकि इस इस पार्ट ऑफ फॉरेक्स हेजिंग तुरू डेरिवेटिव तो उनके लिए थोड़ा हाई लेवल हो जाता है बट अगर आट से दस माक का क्वेश्चन आ गया इसमें सो इट कैन डिकम और मेक और ब्रिक फॉर एग्जामिने चारो के चार क्वेश्चन में आप लोगो अभी यह सेशन में करवाने वाला हूँ ठीक है मेरी तरफ से जो मैंने कुछ नोट्स बनाए वे हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेर करूंगा इस नोट्स इस लाइक यार तुम बोल सकते हो कि भाई एक प्रुआ प्रोफोर्मा आप लोगों के सामने आजाएगा कब कॉल ऑप्शन लेना है कब पुट ऑप्शन लेना है इच एन एवरी थिंग लॉजिकली एक्स्प्लें करके आप लोगों को बताऊंगा और येस याट इस वाट वी आर गूंग तो तो अल्राइट गाइस सो चलो भई शुब काम में द कैसे concepts आते रहें कैसा लगता रहा लाइक तो करीद इना वीडियो को और कमेंट करते रहें रहें हाओ इसा लगा एंड में सेशन और बारे में विदाउट फेल ये लेक्चर देखी लेना तीक है अप्रॉक्सिमेटली टूर्ज यूर्ज स्पेंट मैक्सिमम बट वसूल हो जाएगा यह मैं बोलता हूँ दिमाग के तार खुल जाएंगे लॉजिक्स कुल जाएंगे काफी सारे फॉरेक्स रिलेटेड करंसी ऑप्शन तो वोले तो एकदम और टिप आप टंग हो जाएगा आपका मन करेगा कि और सम्स करने मजा आ ठीक है तो चलो फिर I think we should start with this session on this positive note and let's do the best क्या रहे वो बोला करंसी ऑप्शन क्या है सर सो देखो करंसी इस अपार्ट ओफ फोरेक्स यह सर ओप्शन इस अपार्ट ओफ डेरिवेटिवस यह सर एक जगा जब जमा हो तीनो फोरेक्स डेरिवेटिवस और आप सो फोरेक्स प्लस डेरिवेटिवस जब मैं करता हूना that is where we get this concept of currency options a mixture of forex and derivatives तो कैसे currency को use करके sorry options को use करके currency के risk को अपन minimize कर सकते है hedge कर सकते है is what is all about currency options तो again I am telling you देखो एक बात हमेशा याद रखना options और for that matter derivative instruments जितने भी derivative instruments है यह सब use किये गए introduce किये गए थे for managing the risk for risk management तो अब मेरे को यहाँ पे कौनसा risk manage करना है currency का risk manage करना है उसके लिए मैं क्या use कर रहा हूँ derivatives कौनसा होला derivatives options and that is where we will use this concept of currency options इसको प्यार से और एक चीज़ बोलते है and that is hedging forex through derivatives hedging का मतलब होता है risk management कौनसा किसका risk management forex का risk management क्या use करके derivative instrument कौनसा वाला options समझ में आ गया so इदर bracket में मैं लिख दूँगा it is nothing but better hedging forex using derivatives चलो तो I am assuming कि currency का थोड़ा थोड़ा knowledge होगा I am assuming options का थोड़ा थोड़ा knowledge होगा बस यह थोड़ा थोड़ा knowledge यूज़ करके यह बढ़्टा सा concept अपना clear हो जाएगा so I hope base एक आप लोग का set हो चुका है आपको समझ में आगा है कि ठीक है कहां पर use क्या use हो है इस चीज़ का options यूज़ कर रहे है क्योंकि मुझे डर है कई currency के fluctuations की वज़े से मुझे loss ना हो जाए right so यह जो बड़ी बड़ी companies है उनको इस चीज़ का डर हमेशा रहत है suppose मैंने कोई 100 करोड का माल मंगवाया है इंपोर्ट किया है outside इंडिया से तो मुझे एक अलग डर है मैंने अगर कोई चीज़ export किये services export किया outside इंडिया तो मुझे एक अलग डर है तो यह दोनो डर को यह दोनो डर की वज़े से रिस्क पैदा होता है यह रिस्क को मैनेज करना है करनसी के फ्लक्ट्वेशन के रिस्क को मैनेज करना है और उसके लिए अपन लोग यूज करने वाले हैं something called as the options I hope we are clear अब एक basic idea आप लोगों में देता हूं basic सी बात बताता हूं बहुत ज़्यादा घुसना बूल जाओ कि तुम लोग final के student हो या फिर बहुत ज़्यादा कुछ difficult चीज पढ़ रहा है ऐसा कुछ मैं सोच एक दम basic बनिया दिमाग अपन रखना and will be able to calculate कौन इसको use करना चाहेगा किसको किसको करन सी ओप्षिंस को कौन यूज करना चाहेगा तो मैं बता से for example मैं अगर एक importer दोई लोग इंपोर्टर एक्स्पोर्टर यही दो लोग यूज कर पाएंगे और क्या ही कोई यूज कर पाएगा आप और मैं अगर transaction कर रहे हैं तो अपन तो local currency में कर रहा है अपना तो कोई कामी नहीं है इसमें it is only when there is a foreign currency involved which is only going to be the case in import या export तो अब first करो कि अगर आप suppose importer है तो आपको क्या डर होगा अभी इंडिया का एक्जामपल लेता है simple एगडम रखेंगे अपर लोग logical रखेंगे so मेरे को as a importer एक लाख रुपए पे करने है एक रुपए नहीं सोड़ी एक लाख डॉललर पे करने किसी को 155 PM यसे इंडिया मेने इक्वल टू रूपीज 85 बड़ावर है अब मुझे डर है मुझे डर है कि अगर ये वन डॉलर इक्वल टू रूपीज 90 हो गया तो तो मैं तो गया क्योंकि आज ही अगर मैं इसको पे आफ कर देता हूं तो मेरे को आज की तारिक में ये सेम पे करने के लिए 85 लाग लगेगा पर आज मेरे पास इतना पैसा नहीं है मेरे को तीन महीने बाद देना है इसको आज मेरे को नहीं देना है मेरे को तीन महीने बाद देना है पर तीन महीने बाद अगर ये बढ़के 90 लाग हो गया then in that case मैं तो गया मेरा तो फुकड का 5 लाग रुपा मेरे को एक्ट्रा पे कर पर जाएगा ती महीने के अंदर अंदर अभी अंडर्स्टैंडिंग आइज तो मैं चाता हूं मैं चाता हूं कि यार मेरे को यही प्राइस बस मिल जाए ये रेट फ्रीज हो जाए रेट फ्रीज हो जब जाएंगे तब पताऊंगा पर एक आइडिया आ रहा है आपको मेरे लिए यह डॉलर वन डॉलर इक्वल टूरूपीस 85 फ्रीज हो जाए इसके लिए आपको प्रीम्म पे करना पड़ेगा चलेगा मैं प्रीम्म पे करने को रेडि हूँ और अगर समझो 85 का 90 हुआ तो when the market increases call option लिया भाए right to buy 85 पे अपन लोग यहाँ पे इसको exercise करवा लेंगे समझ में आ रहा है कहां पे यह चीज यूज होती है बेटा तो अब उल्टा करेक्ट अब उल्टा सोचो सपोज एक्स्पोर्टर हुआ तो तो एक्स्पोर्टर हुआ तो ही सेम चीज समझो अपने क स्पोर्ट पे वन डॉलर इक्वल टू रूपीज 85 अब यह जो हमारा एक्सपोर्टर है इसको अलगी डर है इसको डर है कि यार कहीं यह वन डॉलर इक्वल टू रूपीज 80 हो गया तो तो मुझे जो 85 लैक मिलने वाले थे अब कली 80 लैक मिलेंगे और यार मेरा 5 लैक का फिर मार्केट को भले ही नीचे जाने दो भले ही मार्केट को यहां से 1 डॉलर इक्वल टू रूपीज 80 पी जाने दो मैंने फ्रीज करके रखा है क्या 1 डॉलर इक्वल टू रूपीज 85 तो अगर मैंने यह फ्रीज करके रखा है येस उसके लिए मैं थोड़ा प्रीमियम द ने दूँगा और 86 पे डिल क्लोज कर लूँगा विचार इस बेनिफिचल समझ में आ रहे हो बट एट लीस्ट यहां पर options को freeze करवा के currency के लिए what I am doing is I am managing my risk and exactly इसी चीज के लिए use होता है हमारा currency options तो अब मुझे आज ही रुपीज मैं इंपोर्टर हूं मैंने इसको freeze कर दिया अगर मैंने इसको freeze कर दिया तो मुझे पता है यह मेरे जेब से 85 रुपीज जाने वाला है तीन महीने बाद नो टेंशन प्लस उसके लिए यह freeze करने के लिए मुझे जो प्रीमियम पे करना पड़ेगा 50 रुपे का प्रीमियम पे कर दिया नो टेंशन तो 85 रुपी ताउजन जाने वाला है मैं पहले से ही क्लियर हूं अब मैं इसको compare करूंगा forward के साथ से forward का क्या बैट रहा है मेरे पास एक और currency futures है मैं currency futures भी देख सकता हूँ तो all in all इसमें से जो सबसे beneficial option रहेगा वो option को use कर लूँगा कभी शायद currency future beneficial हो जाए कभी currency forward कभी currency options तो as a chartered मुझे तो यह सब चीज़े पता होनी चीए न अरे बाई अडानीज और अम्बानीज का treasury department का इतना वड़ा import export का सब manage करना है मुझे या अजार-अजार करोड की deals manage करनी है that is where all of these knowledge is going to be so very useful समझ में आया आपको logically क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं so this is the whole process मतब यह reason है जिसकी वज़े से currency options को use किया जाते अब कैसे इसको use कर रहा है वो समझने की कोशिश करेंगे मैं आपको खाली idea दे रहा था पहले में आपको बता है currency options होता क्या है समझ गया फिर कॉन यूज करता है इंपोर्टर-एक्सपोर्टर क्यू यूज करता है बस यह currency fluctuation की डर की हो जैसे एक freeze हो जाए उसके लिए और यहां पर एक benefit भी है कि अगर मेरे favor में कुछ हो गया suppose यह 85 का 82 हो गया तो मैं lapse भी करवा सकता हो तो मैं इसको lapse कर दूंगा तो 82 का गया प्लस 50,000 रुपया जो मेरा premium था वो loss 82,000 में मेरा काम हो गया no problem so I have a option right to buy बट उसके लिए 50,000 दिया है तो overall मेरे लिए क्या यह beneficial रहेगा as compared to a currency futures और forward और whatever वो में को evaluate करके मेरे company को देना है and decision लेना है समझ में आ गया सर यह वाला अब इसको कैसे in terms of process apply करना है और वो समझने की कोशिश करते है चल अब आपको एक पहला concept समझाने के लिए मैं ले रहा हूं एक sum यह आपको कहीं नहीं मिलेगा यह sum तो आप लोग को यहां सही better रहेगा कि आप copy कर लो so where is the sum here is the sum just a moment यह रहा currency options का एक basic सा सम एक dumb basic सा सम कहीं नहीं मिलने वाला है आपको यह सम बता दूने आपको ठीक है इसके लिए यहां पहीं मिलेगा यहां से ही copy करना पड़ेगा आपको कौपी भी मत करो samajna is more important Morris Limited places an order to buy machinery with an American company as per the company agreement Morris Limited will be paying dollar 2 lakh after 180 days the company Morris Limited considers using one ya to forward hedge two option hedge or no hedge consultant of Morris Limited collects and develops the following data as desired by the company which can be used to assess the alternative approaches for heading hedging तो बाकी वो सब उनने information दियावा है spot rate of dollars 180 day forward rate of dollar future spot rate in 180 days call option on the dollar put option on the dollar required carry out comprehensive comparative analysis of various outcomes and decide which of the alternatives is the most attractive to Morris Limited तो Morris Limited कौन है एक Indian company जो क्या कर रही है places in order to buy machinery तो यह Indian company क्या कर रही है machine buy कर रही है मतलब यह सम एक exporter के नजर यह से हो गया ठीक है एक दम logic से मैं solve करूँगा और फिर बाद में concept तुम लोगों के साथ derive करूगा ठीक है आजब तो अपना है example जिसका अपन solution ट्राई कर रहे हैं पहले find out करने की कोशिश करेंगे that what exactly is happening तो एक company है जिसका नाम है मौरिस लिमिटेज यह एक इंडियन company है सर कहां लिखा है सी अब मैं सामने वाली है American company बाकी डॉलर है और यहां पर रुपीज की बात हो रही है सो बट अब्वियस है कि अगर एक American company है जिसको अपने को payment dollar में करना है तो अपनी company जो बचा हुआ रुपीज बचा है तो रुपीज मतलब इंडिया की हुई ना यार कैसी बाते करते हो so Morris Limited is going to import from this American company जिसका नाम नहीं दियावा है so Morris Limited is importing Morris Limited is the importer okay कितने का dollar two lakh का चीज इंपोर्ट कर रहा है अब जैसे ही वो dollar two lakh इंपोर्ट कर रहा है Morris Limited India is under the tension के अगर कुछ currency fluctuation हुआ then in that case उसको problem हो सकता है तो उसने तीन तरीके निकाले हैं अपने आपको बचाने के लिए पहला तरीका उसने बोला है that I will use a forward hedge तो forward rate के इसाब से कर लेगा दूसरा उसने बोला है मैं try करूंगा option hedge और तीसरा उसने बोला है कि मैं अगर hedge ही ना लूँ देखा जाएगा जो होगा अरे सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा ऐसा उसने थर्ड option में सोचा है देखते हैं कौन सा option उसके लिए सबसे best bet आ है सबसे पहला आता है forward hedge इसमें तो अभी as such मेरे को बहुत जादा तुम लोग को दिमाग लगवाने की जरुरत है नहीं तो spot rate of dollar दिया और 180 day forward rate of dollar दिया है 47.5 per dollar मतलब 1 dollar equal to rupees 47.5 दियावा है अपने को dollar 2 lakh उसको transfer करना है तो कितना देना पड़ेगा 180 days के बाद अगर मैं forward enter करता हूँ तो 2 lakh into 47.5 and that is 9 crore 50 lakh 95 lakh okay sorry so rupees 95 lakh आ गया यह तो हसते खेलते होगे एक line का answer है तो forward का मेरे को tension है भी अगर मैं hedge नहीं लेता तो देखो क्या बोला है वो लोग ने वह भी मैं आपको एकदम दो मिनिट में बता देता हूँ तो यह वाला मेरा जो position है वो clear हो गया future spot rate in 180 days as estimated by the consultant is 47.75 पर डॉलर तो यहां पे वो भी अपने पास आगे कि future में spot rate कितना हो जाएगा 47.75 तो उस हिसाब से उस लिहास से अगर मैं बोलता हूँ बाए 1 डॉलर आगे जाके होने वाला है मेरे को दो लाग डॉलर ट्रांसफर करना है तेन इन देट केस करो क्रॉस मल्टिप्लाइ तो 47.75 इंटू 2 लाग यह कितना हो गया यह हो जाएगा रुपीज 95,50,000 तो आई तिंग यह option से तो अच्छा forward वाला option था तो कहने का मतलब है मेरा forward वाला सीन हो गया मेरा no hedge वाला सीन हो गया अब बाबुजी मेन क्या है क्यों कर रहा है यह question देखने के लिए कि option hedging बेटर है forward hedging से या नहीं no hedge से तो forward hedge बेटर यह अपन लोग ने देख लिया अब अपने को देखना है option वाले का concept यूज करके and that is now what I am going to start here and क्या अपन लोग यूज कर रहे हैं अपन यूज कर रहे हैं option currency option we are going to use currency options मुझे बताओ currency options अगर अपने को यहां पर use करना है then options का थोड़ा बहुत idea तो आपको होगा ही I am sure चलो so कौन यूज करने वाला है currency options correct morris limited जिसका risk जिसका currency का risk है याद है जब मैं starting starting में तुम लोगो sums कर रहाता था जो first time देख रहे हैं उनके लिए मदा दे तो मैं कभी भी लिखवाता हूं कि importer कौन है कौन सी country का है exporter कौन है और कौन सी country का है invoice कौन currency currency में दीवी है तो invoice का currency and then currency risk कौन सी currency को है यहां पर आपनों जैसा कि देख सकते हैं कि बेटा importer है इंडिया वाले मतलब रूपीज exporter है अमेरिका वाले मतलब डॉलर invoice है डॉलर में मतलब currency risk किसको हुआ बेटा अधर करन्सी को जिसका invoice है उसको जिस करन्सी का invoice है उसको कोई tension ही नहीं है यह कि उसको तो उसकी करन्सी में मिलने वाला है पैसा तो अधर currency is at the risk which is इंडिया वाले विच इस मौरिस समझ में आ गई इधर तक बाते क्लियर है सर अब अपने को setup करना है मौरिस लिमिटेड के लिए क्या setup करना है अपने को currency options सो मौरिस लिमिटेड लोजिकली करेंगे फिर उसका एक ideal format बना लेंगे मौरिस लिमिटेड क्या है यह मौरिस लिमिटेड सर मौरिस लिमिटेड एक importer है याद करो importer को क्या डर होता है इस importer को क्या डर था कि one dollar equal to rupees 85 है अगर one dollar equal to rupees 90 हो गया तो मैं तो गया तो मुझे डर है कि कहीं यह currency का rate बढ़ना जाए तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा अगर मुझे डर है कि currency का rate बढ़ना जाए तो correct right to buy call option use करूंगा अब थोड़ा मैं और फिर भी और basics के उपर जाता हूं और उसको तुम लोग को समझाता हूं मॉर्स लिमिटेड मेरे भाई तेरे को क्या चाहिए सो मॉर्स लिमिटेड क्या बोलेगा कि देखो मेरे पास तो rupees है ठीक है तो मैं क्या करने वाला हूं what will the importer डू जैसा कि अपने लोग करते हैं मैं यहाँ पर तुम लोग को question पूछता हूं what will the importer डू या दे स्टार्टिंग स्टार्टिंग के basic concept बिल्डिंग वाले questions में ऐसे ही सब अपन पूछते दे रहा एक दूसरे को अभी उम्हारे का सब clear हो गए तो ऐसा चलो what will the importer डू इंपोर्टर को चाहिए तो लाग डॉलर और उसके पास है rupees तो वह क्या करेगा बैंक में जाके sell rupees बाइ dollar करने वाला है वो और अगर उसको buy करना है याद करो options options याद करो कि अगर मेरे को long करना है मेरे को buy करना है कोई चीज को then in that case क्या करूंगा मैं can I say right to buy अगर मेरे को चाहिए correct I will use the call option I will use the call option अगर मेरे को right to buy चाहिए boss मेरे लिए सबसे best है कि मैं call option लोंगा क्यों क्योंकि यहाँ पे मैं मेरे dollar के price को freeze कर लूँगा अगर यहाँ से उपर भी गया तो मैंने जो price पे freeze किया वा है मेरे को उस price पे मिल जाएगा obviously वो freeze करने के लिए मुझे कुछ premium पे करना पड़ेगा चलेगा but main क्या है identify करना कि मेरे को call option लेना है या मेरे को put option लेना है यहाँ पे मैंने पहले identify किया सबसे important step यह होता है कि identify कर लूँ कि मेरे को call option लेना है कि put option लेना है फिर तो बाद में process बहुत simple है फिर तो खाई उसको execute कर रहा है बट पहले identify करो कैसा identify किया आप इंपोर्टर है इंपोर्टर है तो इंपोर्टर को currency ये वाला foreign currency बाई करना है अब अगर foreign currency उसको बाई करना है बेटा ध्यान देना यहाँ पे अगर मेरे को foreign currency बाई करना है तो मुझे क्या डर है मुझे डर है कि अगर ये बढ़ गया तो जैसे कि यहां पे अपर लोग वाला example ले लेते हैं अगर ये आज है मेरा 1 dollar equal to rupees कुछ 47 चल रहा है spot कितना चल रहा है 47 चल रहा है तो अगर ये मेरा आज 1 dollar equal to rupees 47 है मेरे को तो यह डर है कि अगर ये rupees 49 हो गया तो तो मेरे से तो उतना extra payment चले जाएगा तो I want to freeze, I want to freeze the price, so मैं यह आपर लिख दूंगा, as an, तुम लोग के लिए explanations देते जा रहा हूं, as an importer, I will freeze the currency rates by access, by using the right to buy call option, by using right to buy call option, समझ में आया आपको everybody, समझ में आ रही है यह बाते, ठीक है, So, अब यहाँ पर देखो, दो चीज दियावा है, एक दियावा है call option on the dollar, and दूसरा दियावा है put option on the dollar, So, एक दियावा है अपने को call option, and दूसरा दियावा है put option, अपन कौन सा use करने वाले है, अपने को दियावा है call option, दूसरा दियावा है put option, अपन कौन सा use करने वाले है, call option, अपने use करने वाले है call option, क्योंकि में को डर है, currency का rate बढ़ गया, तो problem हो जाएगा, तो buy, right to buy, buy का मैं price freeze कर दूँगा, got it, got it sir, कोई problem नहीं है, absolutely, so अगर कोई problem नहीं है, तो अब यहाँ पर देखो, क्या बहले call option on the dollar which expires in 180 days, has an exercise price of, यह है rupees 47 per dollar, यह है rupees 47 per dollar, यह है तू नहीं है, rupees 47, rupees 47 per dollar, and premium इतना अपने को pay करना पड़ेगा, so देखो, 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 अब अगें, पहला, we are taking call option, जो है मेरा right to buy, जो है मेरा right to buy, right to buy कब लेते हो, when you are expecting the market to go up, ताकि आप यहाँ पे buy कर सको, कम में buy कर सको, यहाँ पे भी importer को वही डर है, अगर market उपर गया, तो मैं यहाँ पे right to buy यूज कर सकता हूँ, समझ में आ रहा है आपको, we are taking call option, right to buy, buy, paying premium, कितना premium, कितना premium everybody, premium मैं पे करने वाला हूँ, बोला यहाँ पे, रूपीज 47 पर डॉलर, by paying premium, रूपीज 47 पर डॉलर, sorry, premium 0.52 पर डॉलर, sorry, sorry, by paying premium, रूपीज 0.52 पर डॉलर, बनाव रहे, and freezing rate, क्या rate अपन फ्रीज कर रहे हैं, रूपीज 47 पर डॉलर, मेरे लिए, फ्रीज हो गया, है, मेरे लिए, फ्रीज हो गया, got it everybody, tensor, अब देखो, आज मुझे, पे करना पड़ेगा, therefore, pay premium, बराबर है, अच्छा, कितना premium पे करना पड़ेगा, मेरे को, so, 0.52, पर डॉलर, इसको आपनों ऐसे लिख लेते हैं, एक डॉलर का, रुपीज 0.52, पे करना पड़ेगा, बराबर है, तो, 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 डॉलर 2,00, का चाहिए, तो, कितना premium प्रीमियम आ जाएगा, so, इसको तो इंडियन टर्म्स में देखना पड़ेगा, प्रीमियम रुपीज 1,004,000, बराबर है, अब दियान से जाएगा, देखो मैं, एक्जांपल के तुरू जाते जा रहा हूँ, फिर इसको आपनों लोगे, फॉर्मलाइज कॉंसेप्ट में बता हूँगा, अब मैंने जब प्रीमियम पे कर दिया है, so, प्रीमियम मैंने पे कर दिया है, रुपीज 1,004,000 का, बराबर है, एंड, मैंने फ्रीज कर दिया है, मेरा स्ट्राइक प्राइज, एक्सर्साइज प्राइज, जिसको आपन फिस 47, अगर बढ़ा, तो एक्सरसाइज करेंगे, नहीं बढ़ा, तो लैप्स होने देंगे, तो अपने को, करन्ट रेट सस्ता वढ़ जाएगा, समझे के नहीं, so, चलो, अभी आके देखो, कितना आ रहा है, so, मेरा, अब, देखो, यहाँ पे, इन डिरेक्ली वो लोग न तो, therefore, यहाँ पे अपन बोलेंगे, expected, spot rate, after 180 days, कितना होने वाला है, $1 equal to rupees, 47.75, तो अपन एक्सरसाइज करेंगे, क्या, सोच समझ के बाद हो, अपन एक्सरसाइज करेंगे, क्या, the answer is, yes, right to buy, तो तो तभी exercise करते हैं, जब मार्केट उपर जाता है, यहाँ पे, यहाँ पे rate है उपर गया, so we will exercise it, got it, therefore, इसका लिखेंगे, since forex rate has increased, we will exercise the option, since forex rate has increased, we will exercise the option, और जैसे ही हमने exercise किया option को, समझ रहे हैं, जैसे हमने exercise किया option को, अपना काम हो गया, so अब मैं जब exercise करता हूँ मेरे option को, अब जब मैं मेरे, मैंने अगर exercise किया option, तो क्या scene हो जाएगा, मेरेको तो 47 में मिल जाएगा, so therefore, dollar 2 lakh, मेरा बात हो गया है, मेरेको 1 dollar 47 में मिलेगा, boss 180 days में, जबी में मैं कुछ यह मैं option exercise कर सकता हूँ, into 47 per dollar, तो कितना हो गया यहापे, 2 lakh into 47, हो गया, rupees 94 lakh, यह मेरा outflow है, plus मैंने premium भी तो pay किया है, premium कितना पे किया है, मैंने, 1 lakh 4,000, 1 lakh 4,000, so therefore, total outflow, if currency option is taken, currency option is taken, कितना आता है, रुपीज 95 lakh 4,000, समझ में आई बार, आभी clear everybody, this is currency option, सरी तो यह simple था, exactly, 95 lakh 4,000 मेरा गया, अभी सुनो, मेरे पास तीन option है, एक मैंने forward cover लिया, एक मैंने currency option लिया, अलो, तीसरा option क्या था, एक मैंने wait किया, spot का, spot after 180 days, सुनो, पहले वाले में मेरा आया, 95 lakh, outflow, तीसरे वाले में आया, 95.5 lakh, 95.5 lakh, और दूसरे वाले में आया, 95 lakh 4,000, just के लिए, forward is better, but अपने को main तो क्या था, main क्या था अपने लिए, कि currency option को कैसे use किया जाता है, यह basic example मेरे को आपको बताना बहुत जरूरी था, कहीं नहीं मिलेगा, अब एक feel आगया अपने को, अच्छा, एफा होता है, currency option, easily manage भी हो पाया, थोड़ा अपना दिमाग भी, अब इस direction में चलने लग गया, got it everybody, बस, अब थोड़ा और level को बढ़ाते जाएंगे, और अच्छे level पे जाते जाएंगे, एक systematic format बना देंगे, दो-तीन और sums यूज़ करके, फिर दुनिया का कोई भी sum कहां से भी आने दो रहें, अपने को कभी tension नहीं होगा, यह ना, चलना, तो क्या आप लोग को समझ में आ गई बाते, अब अगर मैं यही, जो question, example मैंने आप लोग को करवाया, उसको एक format में डा आपको call option लेना है, या put option लेना है, वो ही identify करना सबसे important है, currency, options, options में सबसे important call put, that is what I am trying to do, एक बार वो हो गया, फिर step 2 पे चलेंगे, तो step 1 है identification of कौन सा option लेना है, तो अभी आपन ने देखा, कि हमारे case में हमारा जो Morris Limited था, यह था एक importer, बराबर है, यह था एक importer, importer को क्या डर है कि price अगर बढ़ गया तो, और price बढ़ जाता है, तो आपन लोग क्या लेते हैं, call option, राइट, बस वोई logic को use कर देगा है, तो importer को करना है foreign currency buy, उसको करना है foreign currency buy, क्यों रे, क्यों इसको foreign currency buy करना है, क्योंकि importer foreign currency buy करके importer बेजेगा ना अपने exporter को जब आपको कुछ buy करना है usually what you will do is आपको डर क्या है risk क्या है कि उसका rate बढ़ जाएगा so risk increase in rate उसको hedge करने के लिए आप क्या कर देंगे freeze कर देंगे क्या call option के through write to buy exercise price freeze कर देंगे exercise price freeze कर देंगे क्या यह आप लोगों सब लोगों समझ में आ गया everybody क्या आप लोगों यह समझ में आ गया exercise price अपन लोग ने freeze कर दिया using call option अगर मैं importer हूँ और foreign currency buy करना चाता हूँ तो बस इसमें बहुत बड़ा catch है जो मैंने आप लोगों को अभी तक आभास नहीं होने दिया जिसका idea मैंने अभी तक नहीं लगने दिया and guys and guys that was के मेरा जो यहां पर इंपोर्टर है ठीक है इंपोर्टर है न तो इंपोर्टर के लिए यहां पर जो currency का denomination दिया है that should be in foreign currency foreign currency तुम्हारा base में होना चाहिए so all of this will be applicable इसको मैं इदर लिख देता हूं पर साइड पर जगा कर देते हैं यह सब applicable क्यों हो पाया पता है क्योंकि denomination दिया था one dollar equal to rupees 47 के terms में तोड़ा सा इसको shift कर देते हैं क्यों पता है क्योंकि यह denomination दिया था one dollar equal to rupees 47 के terms में जी हां मतलब foreign currency यहां पर base पर था foreign currency was at base ठीक है currency denomination foreign currency के terms में दिया था so currency denomination was in terms of foreign currency तो सर अगर उल्टा होता तो मतलब अगर rupees के terms में दिया आता तो आओ दिखाता हूं तुम लोग को दो example के through और फिर मेरा यह format complete होगा अभी यह तो एक बोलता है ना draft format है तर तो थोड़ा एक को और explain करो ना बताता हूं foreign currency के terms foreign currency was at the base one dollar equal to foreign currency currency denomination was in terms of foreign currency one dollar equal to rupees 47 57 whatever is the case तो सर अगर one rupees के terms में होता तो आओ मैं आपको example देता हूं एक नहीं दो suppose अगर दिया होता one rupees equal to dollar ठीक है everybody please focus one rupees equal to dollar obviously dollar तो .012 के terms में ठीक है एन आपको बोलाए कि आप ही importer ही हो आपको dollar two lakh pay करना है dollar two lakh pay करना है तो essentially आपको कितना rupees पे करना हो पड़ेगा अगर spot के हिसाब से मैं अगर देखू तो suppose यह spot का rate है आप importer ही हो चलो वह भी मैं लिखवा देता हूं भाई वह भी लिखवा देता हूं इंडियन इंपोर्टर एस टू पे dollar two lakh इंडियन इंपोर्टर ही हो और आपको dollar two lakh pay करना है अब समझो one rupees is equal to dollar zero point zero one two dollar two lakh है तो मतलब कितना rupees पे करना हुआ two lakh into one beta cross multiply divide by point zero one two यह आग्या rupees one crore one point six seven crores ले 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 ता हूं में ठीक है लिखना है लिख लो भई one point six seven crores मेरे को pay करना पड़ेगा कैसे आई यह dollar two lakh into one divide by zero point zero one two done sir so ऐसा scenario है अब सुनो दो बाते हो सकती है या तो future में अगर one dollar equal to sorry one rupees equal to dollar zero point zero one two है बेटा one rupees equal to dollar zero point zero one two है तो मेरा जेब से rupees one point six seven crores जा रहा है अगर आज-काज ही payment करना होता तो पर ऐसा होता नहीं है बराबर है currency option ले इसलिए क्योंकि future में यह सब चीज़े होने वाली है समझो future में game बदलना हमको अगर say for example चार महिने का तीन महिने का दियावा है एंड यह हो गया rupees one rupees equal to dollar zero point zero one five यह यह हो गया one rupees equal to dollar zero point zero one zero ठीक है इस case में अगर ऐसा हुआ और दो लाग dollar पे करना है तो कितना आएगा तो two lakh into one divide by point zero one five तो यह आता है rupees one point three three crores everybody यह आता है one point three three crores तो इसका तो मुझे टेंचन नहीं कि पहले one point six seven बरना था one point three आएगा अब देखो क्या हो रहा है यहां पे यहां पे अगर मैं लिखता हूं dollar two lakh अब मेरा यह rupees कितना आ जाएगा तो it will become two lakh into one divide by point zero one zero and this will be rupees two crores अब सुनो अगर मैं Indian importer हूं और question में one rupees equal to dollar zero point zero one two के terms में चीजे दीवी है तो future में मुझे डर क्या है पता है कहीं यह dollar कम ना हो जाए कहीं यह जो rate चल रहा है वो कम ना हो जाए अगर कम हो जाता है तो मुझे टेंचन है तो मैं क्या बोलूंगा नहीं नहीं मेरा तो यह price freeze कर दो मेरा तो यह हुआ तो टेंचन नहीं है मेरे को टेंचन किस बात का है अगर dollar point zero one two के जगह पे dollar point zero one zero हो गया तो मतलब कहना इसे वह गिर गया अभी जो currency के बोल रहा हूं मैं कहना इसे dollar अगर dollar point zero one zero zero point zero one two के जगे पे zero point zero one zero हो गया तो oh my god मुझे नहीं नहीं मुझे यह freeze कर दो अगर यह नीचे हो गया तो मुझे टेंचन है तो ऐसे situation में मुझे टेंचन क्या है अगर यह नीचे हो गया तो मुझे टेंचन है तो अगर कोई चीज नीचे गिरने वाली है और मुझे उसका फाइदा लेना है या मुझे चाहिए कि बाइन पेर को उस नीचे जाने की वज़े से लॉस ना हो तो मैं क्या करता हूँ, put option ले लूँगा, right to sell को freeze कर दूँगा तो यहाँ पे अगर, अगर, डिनोमिनेशन, अगर यह देखो ना, आप समझे, डिनोमिनेशन, अगर यहाँ पे डिनोमिनेशन, foreign currency के जगे पे importer की home currency में है, then in that case, importer की home currency में है, then in that case, मैं put option लेता हूँ समझे, यह game है, currency options, इतने सारे इसमें पढ़ाव, इसी की वज़े से आते है, यह चोटी-चोटी चीजों की वज़े से आते है, yes, समझे, तो अगर, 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 import arum है, but, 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 जो दियावा है, उन्होंने, forex का, जो terms दियावा है, that is, home currency को उन्होंने, base के हिसाब से दियावा है, then, I will take a put option, even though I am a importer, दू आपको और एक example, यह तो dollar का example था न, चलो, एक Japanese yen का example भी देता हूँ, उल्टा किलते हैं, suppose Japanese yen है, यह भी देखो, यह समझ में आ गया सब लोग को everybody, यह वाला example, उलोग के पास ही रहने वाला example, tension मत लेना, देखते रहना बिंदास, और फिर मैं एक final conclusive proforma बनाऊंगा, आपके बाद, उसके बाद, उसके बाद कोई भी समाने दो, यह तुमको tension लेना ही, चलो, suppose Japanese yen दिया, and मेरे को spot का rate दिया, भी यह फटा-फट हो जाएगा, suppose spot का rate दिया है, 1 rupees equal to Japanese yen है, तो ज्यादा उसमें होता है, so suppose यह है 2 Japanese yen, अपने को उसको pay करना है, suppose 5 lakh Japanese yen, तो कितना rupees pay करना पड़ेगा, आज के terms में, आज के terms में कितना rupees pay करना पड़ेगा, तो करो cross multiply 5 lakh divide by 2, multiply by 1 divide by 2, so rupees 2 lakh 50,000 जाएगा, but suppose, दो option, 1 rupees equal to 3 Japanese yen हो गया तो, या फिर 1 rupees equal to 4 Japanese yen हो गया तो, suppose 4 हो गया, मेरे को 5 lakh Japanese yen pay करना है, ठीक है, मेरे को 5 lakh, अरे सर, दोनों ही बढ़ा रहे हुआ, एक कम करो, अच्छा, ओके, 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 तो यह ना, इसको थोड़ा और ज्यादा रखता हूँ मैं, इसको रखता हूँ मैं 3 Japanese yen, तो मैं इसको 2 कर पाऊंगा, तो इसको मैं 2 कर पाऊंगा, चौँ, अब एक हो, यह अगर 3 Japanese yen हो जाते हैं, तो 5 lakh into 1 divide by 3, तो 1,666,667 मेरे जेब से जाने वाला है, 1,666,667 मेरे जेब से जाने वाला है, अब सुनो क्या हुआ, अगर यहाँ पे समझो, यह 4 Japanese yen हो गया, तो क्या हो जाएगा, 5 lakh into 1 divide by 4, तो मेरे जेब से जाएगा, 1,25,000, मुझे टेंशन ही नहीं है उस चीज़ का, क्योंकि अगर यहाँ पे 1,666,000 की जगे पे 1,25 गया तो चलेगा, बट यहाँ पे देखो, अगर वो कम हो गया तो, यहाँ पे तो बढ़ा, बढ़ा का टेंशन नहीं है, यहाँ पे तो बढ़ा, बढ़े का टेंशन नहीं है, अगर कम हो गया, तो क्या हो रहा है देखो, मेरे को तो 5 lakh Japanese yen पे करना है, अब मेरे जेब से कितना जाएगा, तो मुझे किस चीज का डर है, कि कई 3 Japanese yen, 2 Japanese yen हो गया तो, गिर गया तो, और अगर कोई गिरने वाला है, तो अगर कोई गिरने वाला है, तो आपके लिए करना है, तो आपके लिए करन्सी हम फ्रीज कर देंगे, यहाँ पे right to sell, मतलब यहाँ पे currency option को freeze करने का मतलब क्या है, मैं इस currency का rate वो freeze कर रहा हूँ, अब अगर 1 रूपी is equal to 2 JPY गिर भी गया तो भी मुझे tension नहीं है, मैं इसी के उपर से payment कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने put option लिया है, put option क्यों मेरे को लेना पड़ा, यहाँ पे importer होते वे भी, क्योंकि currency denomination मेरे home currency, local currency में दी गई है, अब बन रहा है मेरा pro forma ध्यान से सुनना, अगर importer है, जिसको buy करना है foreign currency या जिसको अपन लोग बोल सकते हैं, payment करना है in foreign currency, that is, payment to be done in foreign currency, आप पहले चेक करोगे, की, जो question में उन्हाने rates दिया है, book के हिसाब से rates दिया है, so, Forex rates, denominated in foreign currency, तो फिर आप लोगे call option, right to buy, a, and, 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 if, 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 correct, Forex rates, denominated in home, या जिसको बोलते हैं, अपन, local currency, correct, तो फिर आपन लेंगे, put option, तो फिर आपन लेंगे, put option, hey, समझे गड़ू, so, सबसे important चीज, currency options में होती है, अपने लिए तो, कि पहले आपन ये तो identify करें, कि call है, या put है, क्या लेना है, आपको, आपने freeze कर लिया है, अब आपने freeze कर लिया है, यहाँ पे call option, अब अगर भी market गया, 47 अपने freeze किया, 49 भी गया, अपन 47 पे ही करेंगे payment, अगर अपने put लिया है, अपना ISA, 1 रूपीज इक्वल टू, 3 जैपनीज येन पे, अब अगर ये 2 भी गया, तो भी, हाँ, 1 रूपीज इक्वल टू, 3 जैपनीज येन के हिसाब से, पेमिंट करेंगे, और वो अपने लिए favorable हुगा, और, रिवर्स होता है, तो फिर अपने लिए तो फाइदा ही है, तो आपना exercise ही नहीं करेंगे option, वो अलग ही बात है, अब ये understanding guys, बोलो yes, अब इधर note, इसी को अगर चाहे तो continue कर देता हूँ, यहाँ पर इधर चाहे तो लिख देता हूँ, मैं जहांसे देखना आप लो, इसको थोड़ा उपर ले लेते हैं, अब इस case में क्या, if currency rate increases exercise the option, else lapse, do not exercise and यहाँ पर, currency rate decreases तो मैं exercise करेगा, decrease वा तो मैं exercise करेगा, अदर्वाइस मैं को 250 देना पड़ेगा अभी, exercise क्या तो 166,67 यह देना पड़ेगा, if currency rate decreases, तो मैं exercise the option, else lapse, base clear हो गया है अपने को सबको, any questions anybody guys, अब अगर, same to same cheese, exporter के लिए मेरे को बनानी हुई, क्या बात है, क्या बात है, अब तो आप लोगी champion होने वाले मुझे लग रहा है, correct, same to same cheese, बस reverse करनी है, अगर, चलो ना, मैं आपको logically बताता हूँ, कोई attention की बात निए, यह अप लोग अभी खुद बना पाऊगे, अगर, suppose importer के जगे पे हुआ, exporter, importer के जगे पे हुआ, exporter, तो आप, अगर exporter हो, then in that case, आपके पास, exporter आपने कुछ goods बेचा है, तो आपके पास foreign currency आएगा, वो आप market में जाके, authorized dealer या bank को जाके sell करोगे, you will sell foreign currency, correct, अब, payment to be done in foreign currency था, यहाँ पे अपने पास, receipt आएगा, अपने local currency का, यहाँ पे होने वाला है, receipt in home currency, payment नहीं, receipt, to be done, in home currency, इसको पन बोलता है, local, to be received बोल देता है, ना इसको, क्या बोलते हैं, to be received in local, और home currency, forex rates denominated in foreign exchange, अगर यहाँ पे call था, तो यहाँ पे आजाएगा put, यहाँ पे आजाएगा call, आपको चाहिए, तो करके बताता हूँ, मैं example के थूँ, हाँ सर बताओ, बताता हूँ, देखो, if currency rate, यहाँ पे, increases के जगे पे, decreases, exercise the option, else lap, and यहाँ पे, if currency rate, decreases के जगे पे, increases, देखो, आओ, तुम लोग को करके दिखाता हूँ, मैं एक example भी, suppose आप हो exporter, ठीक है, आपको denomination में दिया वा है, one dollar equal to rupees, say 85, 85, one dollar equal to rupees, 85 है भाई, अपना करन चल रहा है, अपने को dollar, एक लाक मिलने वाला है, मतलब 85 lakh rupees, मिलने वाला है, बरावर है, अब सुनो, क्या हो जाता है, समझो, अगर यह, one dollar equal to rupees, 83 हो गया, तो मेरको 83 lakh ही मिलेगा, जो मुझे नहीं चाहिए, तो मुझे इसी का डर है, कहीं यह, अगर मेरा town हो गया, तो, यहाँ पे देखो, right, forex denominated, forex rates denominated in foreign currency, yes, put option, if currency rate decreases, exercise the option, तो यहाँ पे 85 का 83 हुआ, मैं exercise करूंगा, जी हाँ, मैं exercise करूंगा, otherwise, अगर 85 का 86, 87 हो गया, तो मेरे तो मैं तो मैं तो बोलूंगा, अच्छी बात है भाई, मेरे को साधा पैसा मिलेगा, तो I will not exercise, समझ मैं कि नहीं, आप लोग everybody, एन उल्टा हुआ, वाईसर वर्सा हुआ, तो आप लोग अभी ट्राए कर रो, yes, say for example, 1 रूपीज इक्वल टू, डॉलर 0.012 वाला, वह यह एक्जांपल लेकर, आप लोग ट्राए कर लो, you will get the same answer, बट याद रखना, आप एक्स्पोर्टर हो, आपको डॉलर वेच के पैसा, मिलने वाला है, and that is where, मेरा सबसे फर्स जो चीज था, कि आपको पता चले, call option या put option, वो चीज confirm करवा दिया है, अच्छा everybody, चलो, अब एक ICAI का module का सम करते, बस इन ही चीजों को base में रखते वे, ICAI का एक question है, question number 33, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, अपने optimize में मैंने वही question रखा है, ICAI का अगर आप module को लोगे, तो आपको यह देखो, same question दिखेगा, question 33, call option, put option वाला, बस तो आपको यहाँ पे अब, अपने को यह वाला question से start करना है, तो please open everyone this question, and we will start it together, so, x, y, z, an Indian firm will need to pay Japanese yen 5 lakh on 30th of June, in order to hedge the risk involved in foreign currency transaction, firm is considering two alternative methods, that is forward market cover and currency option contract, जैसा भी आपनों ने सम में देखा था, वैसा ही कुछ यहाँ पे भी है, forward market cover ले लो, या फिर currency option contract ले लो, on 1st April, the following quotations are made available, spot का rate दियावा है, and 3 months forward का rate दियावा है, JPY, INR, so we know that, कौन सा strong currency है, Japanese yen और INR में, INR is the strong currency, so, INR के terms में, यह यहाँ पे इनों ने दियावा है, so यहाँ पे अगर मैं इदर लिकूं, तो INR के terms में दियावा है, 1 INR equal to JPY bid, और ask का rate है, so, अब यहाँ पे, Indian firm, needs to pay, मतलब Indian firm, importer है बेटा, ध्यान से समझते जाओ, Indian firm, importer है, बढ़ावार है, home currency, local currency में, quoted है यह, forex का rates, आजाओ, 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 so, importer, तो उसको buy foreign currency करना है, payment to be done in foreign currency, JPY file है, इदर अपने को दिखी रहा है, आजाओ, forex rates denominated in foreign currency, और forex rates denominated in home currency, in home currency, forex rates denominated in foreign currency क्या होता है, मतलब 1 dollar equal to rupees something, but forex rates denominated in local currency क्या होता है, 1 rupees is equal to something, something, समझ रहे हो तुम लोग everybody, तो यहाँ पे, 1 rupees is equal to 1.96 JPY, या जो भी है वो है, कौन सा हैगा, put option, are we clear everybody, देखो, कितना must अभी system set हो गया, अब अपने को बता है कि call option चाहिए ही नहीं, अपने को चाहिए, put option, अपने को बता है, strike price क्या है, strike price मतलब यह price पे, अभी आपन लोग freeze कर लेंगे, right to sell, यह मेरा final price हो गया, for excess or balance of JPY covered, the firm would use forward rate as future spot rate, ठीक है, you are required to recommend cheaper hedging alternative, मेरे पास दो alternative methods है, question को देखो भाई, मेरे को नहीं, question को देखो, two alternative methods है, क्या, एक forward market, दूसरा, currency option, contract, समझे, forward market तो मतलब legit, 2 second में हो जाएगा, 2 second में forward market हो जाएगा, चलो आओ, करी लेते हैं, so, यहाँ पे we will write down, question number, 33, optimize low या module low, same ही है, so, तुमको इदर लिखना है module, तुमको इदर लिखना है optimize, जो लिखना है को परवा नहीं, ठीक है, क्या बोलता है solution, कि बहुस आपके पास, दो option है, एक, या तो आप forward market cover ले लो, दूसरा, आप currency options का option ले लो, पहला, अगर forward market cover लेता हूँ, तो क्या rate बैट रहा है मेरा, देखो जड़ा, forward market cover में क्या बोला है, 3 months forward का यहाँ पे rate दिया है, कौन सा लेंगे BD ask, वो भी अपनों decide करते हैं, तू देखो इदर, forward market cover में क्या बोला है, वो लोग ने, 3 months forward उन्हा ने कहा है, 1 rupees is equal to, next page पर करते हैं चलो, थोड़ा प्रॉपर्ली, so let's give a heading, forward market cover, forward market cover, forward market cover, okay, forward market cover, अगर अपने को लेना है यहाँ पे guys, forward market cover अगर मेरे को यहाँ पे लेना है, then in that case, क्या दिया है देखो वो लोग ने, 3 months forward market cover दिया है, 1 rupees is equal to, 1.9726, slash, 1.9923, 1.9726, 1.9923, right, yes, so that is how the system is, अब अपने को देखना है, क्या करना है अपने को, वापस base के ओपर जाओ, base concepts के ओपर आजाओ, कभी भी कोई भी question होना, यह चीज़ लिख लेना चाहिए, के importer कौन है, exporter कौन है, invoice कौन सी currency में, क्या amount के लिए है, and currency risk किस के लिए है, करके, तो इससे नए clarity रहती है, आपको decision making में, trust me, so importer कौन है बेटा, importer है अपन इंडिया, importer is इंडिया, rupees बढ़ार, exporter कौन है बेटा, जपैन, JPY, इनोंने जए वाई लिखा है, invoice क्या है, it is JPY, 5 lakh, तो currency risk किस का हुआ, INR, इंडिया का, rupees का currency risk हुआ, मतलब importer का, currency risk हुआ, so what will the importer do बेटा, what will importer do, importer को क्या करना है, payment करना है, in foreign currency, payment in foreign currency, payment in foreign currency, चलो, अब चाहिए तो ये वाली, सेम चीज आगे भी लिख देता हूँ, मैं, so we will write here, what will the importer do, payment in foreign currency, foreign currency में payment करना है, तो वो क्या करेगा, sell rupees, buy, JPY, base currency कौन है मेरा, rupees मेरा base currency है, right, so, अगर, sell rupees कर रहा हूँ मैं, तो can I say, I will buy, hello, I will, तो मतलब, bank will buy, the rupees, so sell rupees, so either मैं लिख दूँँगा, if, I am selling, that is, bank is, buying rupees, ध्यार रखने का, base currency के टांस में सोचा, sell rupees करना पढ़ रहा है, अपने को, क्यों sell rupees करना पढ़ रहा है, because, we are the importer, we want, JPY, तो मेरे पास तो rupees पढ़ा है, bank में जाँँगा, sell करूँगा, rupees JPY आएगा, और मेरे exporter को भेज दूँगा, तो आज मैं sell rupees कर रहा हूँ, I am selling, bank is buying, rupees, at, bank कभी भी क्या rate पे बाई करता है, bid rate पे, तो accordingly, मेरा bid rate, final हो जाएगा, so we will say, बेटा, that, 1 rupees is equal to, 1.9726 JPY, अपने को चाहिए, 5,00, JPY, so, आप बताएए, कितना rupees आएगा, and it's a no-brainer, it's a no-brainer, it will be 5,00, into 1, divide by, 1.9726, which is equal to, rupees 253, 473, are we clear, everybody, तो यह मेरा, forward cover हो गया, simple and straightforward, अब मेरे को, ऐसे ही find करना है, कि अगर मैं, options का cover लेता हूँ, तो मेरा, INR में कितना, खर्चा होगा, यह, अब मेरे को, इनको बताना है, आजब वापस से, question के उपर, right, आजब वापस से, question के उपर, and, yes, so 253, 473 मेरा आगए, अब, मुझे देखना है, कि, अगर मैं, currency option लेता हूँ, तो क्या करूँगा, currency option, अगर मैं ले रहा हूँ, तो यह चीज मैंना, identify कर लिया, that I am taking the put option, यह मैंने question, read करते करते, identify कर लिया था, but फिर भी, मैं यहाँ पे, उसको properly बता देता हूँ, currency options, मैं उसको बोल देता हूँ, क्या, कि, बॉस मैंना, importer हूँ, मिरको payment करना है, payment, to be, done, and, कौन से currency में है, local currency में, so, forex, rates in, home, या जिसको अपन बुलेंगे, local currency में है, तो, in such situation, बेटा मैं क्या कर लूँगा, बोल दो ना, correct, I will, immediately say, कि, forex rates अगर, home या local currency में है, then in that case, we will use the, put option, and put option, क्या rate पे है अपना, jy 0.098, jy 0.098, and इसमे, मुझे, strike price क्या मिल रहा है, इसमे, मुझे, strike price क्या मिल रहा है, jy 2.125, jy 2.125, चल, clear, यह, एक, अपना, system, set हो गया, बेटा, यह, एक, अपना, system, set हो गया है, यहाँ पे, चल, अब तक, जो भी पड़ा है, उसको, अब अपन, implement करेंगे, and yes, we are ready for it, guys, yes, so, देखो, यहाँ पे, अपने को, पता चल गया है, that, forward market cover, लेता हूं, तो, rupees 2,053,473, जाएगा, अगर, मैं, currency options, लेता हूं, तो, strike price, at jy, jpy 2.125, ब्लब, कुछ भी हो जाए, I will be able to buy, at this rate, correct, so, यहाँ पे, यहाँ पे, मेरा, strike price, तो, freeze होता है, अब, क्या हुआ है, आगे, क्या मेरे को, strike price, exercise करना पड़ा, या, lapse हुआ, ऐसा, तो, कुछ दिया ही, नहीं है, question में, तो, अगर, कुछ नहीं दिया है, by default, we will exercise it, लिख देता हूँ, यहाँ पे, एक नोट में, if, no info given, then, we will, exercise, the, option, अब, अगर, मैं मेरे, exercise करता हूँ, मेरे, option को, तो, क्या हो जाएगा, देखो, मेरा, option क्या है, वन रूपीज, इस एक्वल, टू, जे पी वाई, टू, पॉइंट, वन तू, फाई, मेरे, कितने, जे पी वाई, देने है, फाइब लैक, सो, जे पी वाई, फाइब लैक, तो, बी गिवन, सो, आप मेरे, बताओ, कितने, रूपीज, मेरे, जे प से जाएँगे, फाइब लैक, इंटू, वन, डिवाईड बाई, टू, पॉइंट, बाइब बाई, एंड, एट इस, रूपीज, टू, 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 235, और ये 253, एने, टाइम, मेरा करनसी, ऑप्शन, बेटर है, पाइब प्री में भी तो जाएगा, यहाँ पर अपने को करना है, यह अगर मैंने, एक्सराइस कर लिया, तो, आउट फ्लो, इफ, ऑप्शन, एक्सर्साइस, बट साथ में, बट, प्री मियम ऑल्सो टू बी आड़ेट, प्री मियम, ऑल्सो, टू बी, एड़ेट, तो, देखो, मेरको बताओ, प्री मियम कितना है, तो, यहाँ पर अपन लिखेंगे, प्री मियम, का अमाउंट, हम, ठीक है, प्री मियम का अमाउंट, यहाँ पर अपने को लिखना है, अब अपने को यहाँ पर प्री मियम का अमाउंट दियावा है, आपका प्री मियम है, पुट ऑप्शन जून, JPY 0.098, मतलब, अभी सब चीज, रूपीज के टम्स में दिवी है, तो यहाँ पर भी 1 रूपीज इक्वल टू, JPY 0.098, सर आपको कैसे पता कि यह 1 रूपीज के लिए दियावा है, अगें, कुछ नहीं दिया है, so that's how it works, so if no info given premium is for 1, ठीक ना, 1 रूपीज डॉलर जो भी होगा, यहाँ पर लिखा है, JPY 0.098, मतलब, it is given in terms of the other currency, वो भी मैं लिखवा दिता हूँ, आप लोग को बता दिता हूँ, since, बतलब यह तो देखो बहुत लॉजिकल है, दिखी रहा है अपने को, that since, premium is given as, JPY 0.0908, it means, it is given in terms of other, currency, समझे, suppose, example भी यहाँ पर यह दे देता हूँ, आपको, if premium, is given rupees 30, it means, it is in terms of other currency, एक सब्सक्राइब यह आप लोगों के explanation के लिए बाकी कुछ नहीं, यह आगे मैं तुम लोगों सब प्रोफोर्मा में लिखा हूँगा, अभी भी बता रहा हूँ, काली तुम लोगों, प्रीमियम इस जे पी वाई 0.0908, ठीक है, तो 235, 294 के लिए कितना, rupees 235, 294 के लिए कितना, बोलो बोलो चल चल, क्रॉस मल्टिप्लाइ करेंगे बिटा, तो 235, 294, इन्टु 0.0908, जे पी वाई चाहिए, तो यह आ जाएगा, जे पी वाई के टर्म्स में, 2, 1, 3, 6, 5, जे पी वाई, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है, इतना जे पी वाई आपको देना पड़ेगा, ऐस प्रीमियम, इतना जे पी वाई आपको देना पड़ेगा, ऐस प्रीमियम, तब जाके, आपका 235, 294 रुपीज, कवर हो जाएगा, समझ गए एकदम, मस्त, systematically, कोई टेंशन नहीं है, देखो, इधर यही पूरा, गेम चल रहा है, यहाँ पे आप लोग का, 235, 294 आप लोग ने कवर कर लिया है, बाई पेइंग 21, 365, जे पी वाई, एस प्रीमियम, बट मेरे को तो सब चीज रुपीज में चाहिए, सो देरफर, 21, 365, जे पी वाई, रिक्वाई, टू बी गिवन एस प्रीमियम, तू बी गिवन एस प्रीमियम, अब मैं तो इंडिया वाला हू, मेरे पास जे पी वाई है क्या, मेरे पास तो रुपीज है, तो देरफर, क्या करेंगे अपन, सेल रुपीज, बाई, जे पी वाई, अब अगर मैं इसको सेल कर रहा हूँ, तो बैंक क्या करेगा, बैंक बाई करेगा, देरफर, बैंक विल, बाई, एट, बेड, रेट, यह क्यों लिया, क्योंकि यही मेरा, बेस करंसी है, बिटा, आपको देरा बैंक करेंगे, बाई, जे पी वाई, कर दिइंगे, नो प्रॉब्लम सर, तो अब आपने पास जे पी वाई आगया है, 21365, बट इसके लिए, मेरे को कितना रूपीज देना पड़ा तो यह तो आपको आज ही देना पड़ेगा यह तो आपको इसका रेट को जारा बंड़ोपीज इकौल तो फिस्ट फॉन पॉइंच फैंच एक इड़ को कितना कि में अपने को कितना यह बीटा अपने को चाहिए जबी बाई 21365 So I write here 21365 JPY Cross multiply And देखो कितना rupees आता है So 21365 Divide by 1.9516 ये आ जाता है rupees 10947 So therefore Total outflow ठीक है एक तो अपना जो premium जो अपनों ने put option खरीदा उसका 235294 So Put option का 235294 और इसका 10947 9516 I think rounding off error है I mean rounding off difference होगा Premium Premium देखो कितना है 10947 Total देखो कितना आता है 235294 प्लस 10947 And it is rupees 246, 241 इनका आता है इनका आता है difference of प्लस प्लस 10946. कि 860 900 रुपे का डिफ्रेंस है यह देखो पुरा यह ही अपना भी 234 294 है इनका अपना 234 नहीं अपना कितना दा 235 294 ना 235 294 है अपना भी 235 294 इन्टु 0.90908 है इनका भी इन्टु 0.09098 है मैंने क्या लिए ओग्सा मत हो जाओ सर कबसे आपको बता रहें सर कबसे आपको बता रहें कोई बात कांसेप्ट तो सही है ना भाई फिर कहें को टेंसल तो पॉइंट जीरो नेट टा टीक है अब ठीक है चलो तो यह कितना आजाता है सो टू त्री फाइट टू नाइन फॉर इन्टू पॉइंटू पॉइंट जीरो नैन एट टू त्री जीरो फाइट ओके अब कि देखो कॉंसेट्ट तो होई रहेगा ओके लिए है अब वो पॉप वी खिंगर लीरो टाइट नाजी कॉंसें पॉइंगा एना आज एना एना आज हो पॉप पीक है बजा प्रश्द एलाग दीक है 11815 सो देखो ध्यान रखने का भाई के यह चोटी-चोटी गलतिया ना हो जाए 815 चल फाइनली वी आवार आंसर गाईस सो प्लस 235294247109 अब बोलो कौंसा ओप्शन चूज करेंगे अपन सो फाइनल डिसीजन फारवड का करंसी ओप्शन का क्या है 247109 forward 25 25 347 3 yes, the options is better so, therefore पर ओप्शिन्स करन्सी इस बैटर इस बैटर है समझेगड़ू है के नहीं सो मट्यूल का साम इसी के साथ हो गया है फॉस्ट बेसिक फेज इडेंटिफाइंग क्या ऑप्शन है और कैसे इसको वोक आउट किया है वो आप लोग को मैंने यहां पर पूरा समझा दिया है I hope सब लोग को समझ में आ गया होगा अब next level पर चलेंगे जहां पर contracts होंगे बड़े-बड़े contract sizes होंगे यहां पर ऐसा कुछ था नहीं इसको उन्होंने काली एक ही टर्म में दिया हुआ है अब यह सारी चीज़े जो अभी अपन लोग ने समझी है उसको अपन लोग प्रोपर एक प्रोफोर्मा में लास्ट में डाल देंगे बटायों भी यह question समझ वह गया तो अपन question to question चीजों को workout करते जाएंगे अब next question पर चलूँगा वहां पर कुछ और चीज आप लोगो बताऊंगा तो और एक लेवल पर आ जाएंगे और एक लेवल पर आ जाएंगे और एक लेवल पर आ जाएंगे तो कहानी को फिर अब और आगे बढ़ाते जस्ट आपको एक बात बता दूं कि वही देखो end of the day आप revise करने वाले हो हमारी magic book से तो जब आप magic book से revise करोगे तो वहां पर आपको currency options के उपर जाना पड़ेगा currency options के लेड़ा identify whether to take a call option or put option क्या अगर यहां पर ही गलती हो गई then in that case the whole sum will go wrong तो इसके लिए मैंने इस चीज के ओपर बहुत focus किया है कि क्या करना identify to take a call option या put option importer है उसको buy करना है foreign currency exporter को sell करना है foreign currency कब वो call option देगा if option contract is in foreign currency ठीक है मतलब अगर India importer है and contract जो है वो dollar के terms में denoted है 1 dollar equal to rupees then in that case it will take a call option otherwise home currency में ही denominated है home currency में ही denominated है then in that case it will take a put option and vice versa for exporter so just आपको एक idea दे दिया है कि जो आपका magic book है उसमें भी यह चीज बहुत clear contract is of currency use per unit rate is given that is if premium is rupees equal to 2.1 JPY जैसे कि अभी अपने वाले case में था उसमें उसने दिया वा था that equal to 2.1 JPY 341 JPY 3.14 1.95 JPY मतलब the contract is in terms of rupees 1 rupees right so local currency में था बराबरे तो इसके लिए अपन लोग ने लिया था put option contract is in यहाँ पर means contract is in rupees अगर समझो premium दिया है 0.85 euro मतलब contract is in dollar समझे न तुम लोग so that's a very important thing के इसके basis पर अपने को समझ में आ गया है call लेना है put लेना है अब next level पर जाएंगे जहां पर अपन लोग options contract और वो सब चीजों की बाते करेंगे चल्ट सो आजो मेरे next question के ऊपर again a part of I see I module and अब अपन आ रहे हैं question number 86 के ऊपर जी आप module है अगर आपके पास optimized well and good optimize से कर लो otherwise आपके पास अगर ICI module है वहां से भी कर सकते हो कोई problem नहीं चल्ट लेट स्टार्ट गाईज can you start an American firm is under obligation to pay interest of Canadian dollar 10 lakh 10,000 and Canadian dollar 7 lakh 5,000 can dollar on 31st of July and 30th September respectively the firm is risk averse and its policies to hedge the risks involved in all foreign currency transactions American firm वो बोलती है जर्रा भी risk हम को लेना ही नहीं है and therefore it will enter into a hedging hedging कैसे कर रहे है आपर यह लोग by utilizing currency options finance manager is of the firm is thinking of hedging the risk considering two methods that is fixed forward or option contracts it is now 30th June following quotation regarding rates of exchange US dollar per Canadian dollar from the bank were obtained तो देखो क्या दिया है 0.9284.9288.9301.9356 पहली बात में आपको भूजता आपको पता होना चीए कौन दोनों में strong currency है dollar US dollar strong है Canadian dollar strong है but obvious US dollar is a stronger currency US dollar is a stronger currency मतलब क्या सुनों मैं पहले इंडियन रुपीज के टान से बताता हूं तो तो तुम लोग को थोड़ा चमकेगा फिर तुम लोग दिमाग लगा पाऊं one dollar equal to rupees 83 बड़ा बड़ है अगर यही मैं को जब one rupees लिखना होता है ना तो आता है point zero one three dollar समझ रहे हो तो जब zero point के terms में दिया हो ना तो इसका मतलब होता है कि जो base है मतलब यहां पे जिसका one है जिसके terms में दिया है that is the weaker currency ध्यान रखना है यह बात समझ रहे हैं आप यहां पे देखो point nine two eight four दिया है मतलब zero point के terms में दिया है ना मतलब base में weaker currency है मतलब one Canadian dollar के terms में यह चीज़ दीवी है getting my point यह होता अगर one point one three four slash one point one three six तो इसका मतलब US dollar के समझ में आया है यहां पे खली एक reference point के लिए अपर यूनिट के लिए आपको मैं निकवा देता हूं one Canadian dollar is equal to point nine two eight four अपना अमरिक्की dollar slash point nine two eight eight इंडिया का डॉल्र अबना US का डॉलर ठीक है चलो फिर one month forward दियावा है and three month forward दियावा है then price for a Canadian dollar slash US dollar on a US stock exchange payable on purchase of option contract size Canadian fifty thousand dollar are as follows अब यह देखो यह contract size और यह सब चीज़े इसमें आ रही है ध्यान से तो मैंने बुला ना लेवे लेकर करके अपन बढ़ाते जाएंगे मजा आते जाएगा price for Canadian dollar slash US dollar option on a US stock exchange cents per Canadian dollar हाहा बस लिक हाइलाइट करके रखो किदर क्या यूज करना है वो मैं बताऊंगा डोंट पेबल on purchase of the option जिसका contract size is Canadian dollar fifty thousand highlight करके रखो कैसे क्या यूज करना है बताऊंगा मैं don't worry are as follows strike price point 93 अगर चाहिए जुराय का call 1.56 का premium pay करना पड़ेगा पर premium कितना है कितना cents per Canadian dollar point 94 चाहिए इतना premium और अगर आपको पुट चाहिए तो इतना premium pay करना पड़ेगा तो यह मेरे strike prices है call चाहिए पुट चाहिए उससी सबसे premium भी दिया हुआ है and then we have to decide अब आप मिर को पहले बताओ कि यहां पे अपन क्या लेंगे कॉल लेंगे या पुट लेंगे सोच समझ के बाता कोई नहीं अपने को अपने पास पूरा अपना system ready है so we don't have to worry at all कि अपने को टेंशन लेनी की जरूरती नहीं है अपन को यहां पे decide कर रहा है कि what are we going to take call or put अभी देखो सुनो क्या है सीन देखो एड अमेरिकन फॉर्म इस अंडर obligation to pay interest of Canadian डॉलर तो रिस्क किसको है अमेरिकन वाले को है Canadian डॉलर में तो invoice denoted है ना चलो आओ बाई एकदम इसको है ना systematically based से कराना चालू करता हूं तो तुम लोगों को फटा-फट समझते जाएगा question 36 का मैं तुम्हारे को करवा रहा हूं solution ठीक है कब भी मैं तो कोई भी सम चालू करता हूं ना लिखी लेता हूं बाई कौन importer है कौन exporter है invoice कौन सी currency का है एंड यहां पे currency management risk किसका है currency risk management so अब importer कौन है American firm is under an obligation to pay interest so pay इसको करना है वो importer हुआ तो यह American dollar वाला हुआ exporter Canadian हुआ अब यहां पे interest पे करना है हो सकता है कैनेडा वाले ने इसको loan दिया होगा और interest पे करना है American वाले को अच्छोगे अपन इंपोर्टर एक्सपोर्टर के टम्स में बोले एक ही बात है invoice दो invoices यहां पे पे करना है dollar Canadian dollar 10,000 और 31st July यह एक अच्छा point है बही dollar Canadian dollar 10,000,000 और दूसरा Canadian dollar 7,500,000 साथ लाग पाच अजार अच्छा डेट्स क्या है 31st July 30th September 31st July 30th September next the finance manager of the form is thinking of hedging the transactions वो सब ठीक है currency risk management in shot किसका हुआ अगर invoice Canadian dollar में है correct तो currency risk हुआ अमेरिका वाले का so American dollar जो मेरा importer है ठीक है क्यों मैं ही identify कर रहा हूँ मेरे उस format के लिए बत्ता अब मेरा वो format में set करने की कोशिश करूँगा ना बस उसी के लिए मैंने ये करवाया है तुम लोग को समझ में आ गया कि मुझे यहां पर identify करना है ना क्या के call आएगा या put तो मैं इधर जाता हूँ मेरे आहां आहां format के उपर अब मैंने identify कर लिए बहुत सी importer है तो देखो कौन से करन्सी में आप लोगों को दियावा है question यह मैंने अल्रेडी identify कर लिया है इस गिवन इंटर्म्स ओफ Canadian dollar it is given in terms of Canadian dollar तो अगर Canadian dollar के terms में दियावा है आपको currency so we will write here that currency quotation in terms of one Canadian dollar that is अब देखो American expo importer के ही सबसे सोच रहे हो तो वो क्या हो गया that is in foreign currency terms अमेरिकन के लिए तो वो foreign currency वा न अगर वन डॉलर इस इकोल to five Canadian dollar के terms में दिया होता तो वो लोकल करेंसी हो जाता क्योंकि अब भी अपन लोग किसके एंगल से सोच रहे सब कुछ अमेरिकन डॉलर इंपोर्टर के एंगल से उसका क्या लोगे आप you will take a call option अब तक तो मैंने पूरा सम नहीं पड़ा है बट इधर ही मैंने identify कर लिया सबसे important boss currency options कर रहा हूँ मुझे यह तो पता चले कि मुझे क्या लेना है call option के put option मेरे को लेना है call option तो सर्या किसके basis पे determine होता है यह जो आप लोग को question में currency का quotation दिया हुआ है उसके basis पे decide होता है यह currency के quotation के basis पे decide होगा again I'm telling you यह जो उन्होंने currency का quotation दिया हुआ है ना यह जो उन्होंने currency का quotation दिया हुआ है ना उसके basis पे decide होगा simple और यह मैंने तुम लोग को यहां पर explain किया है यह देखो currency के quotation के basis पर अपने सब्सक्राइं टुम्हें लोग को जब मैं अब हो जब मैं अब ही समझा रहा था यहां पे बहुत सारे के को श कोटेशन के basis पे इफ करन्सी रेट के बेसिस पह यहाँ पे डिसाइड करना है सिंपल ओकेइज इसक्लियर है एवर्रीबडी सुव एच्व दो सिंटम वर्क्स ट्रराई ट्री तेनोमिनेटेट इन फॉर्इन करेंटी तो फॉरेट्स रेट्स जिस करन्सी में Forex rates बोलो या इसको Forex quotation बोलो Forex rates या इसको Forex quotation बोलो Forex rates या Forex quotation बोलो So that means के Forex quotation यहां पर आपन लोग ने अल्रेडी question में identify कर लिया है बेटा क्या के इस इन टर्म्स आफ वन Canadian dollar risk American का है तो उसके लिए Canadian dollar क्या हुआ foreign currency so quotation is in terms of foreign currency importer है call option लेगा वह बात खतम फुल स्टॉप हो गया अपना ये पार clear तो चलो भी call option लेना है वो तो अपने को clear हो गया अब आगे According to the suggestion of finance manager if options are to be used one month option should be bought at a strike price of 94 cents अब तुम लोग थोड़ा सा question को देखो बराबर से यहां पे देखो उसने क्या बोला है today is June question में अगर आप लोग में देखा होगा ना it is now June 30 it is now June 30 so today is June 30 अब अगर आज June 30th है then in that case ध्यान से समझना आपको यहां पे देखो क्या बोला है to pay interest Canadian dollar on 31st July मतलब एक महिने बाद if options are to be used one month option should be bought at a strike price of 94 cents मतलब यहां पे यह वाले के लिए मिरको exercise price 94 cents का लेना है यह वाले के लिए मेरको exercise price 94 cents का लेना है समझ रहे हो आप लोग question को बहुत बारी किसे पढ़ना पड़ता है आप यार मजग तोड़ी है और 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 दूसरा दूसरा क्या बोला है वो लोग cents तो question में उसने वो भी दे दिया है boss कि यहां पे अपने को exercise price लेना है और 95 cents और 95 cents गॉच्छा everybody अब मैं इसको systematically next phase पे लिख सकता हो गाई के टुड़े 30th June one month, three month one month, three month, one month वाले के लिए क्या बोल रहा है वो 94 cents का exercise price freeze कर दो भाई and three month के बाद 95 cents का exercise price ख्रीस कर दो बी है कि इस कर दो दो के इस्ती है लिएकर ख्रीस कर द gente नले क HEY तो मैं आके हू ख्रीस कर दो रल्स मैं रहा है दो रहा है दो उन डया का दो आर दो या Engine इसम अब अपने पास पूरी तरह से ओपन है अब सुनो अपने को क्या बोला है उसमें अपने तो कॉल ऑप्शन फाइनल करी लिया है तो पुट को माइनस इतने सारे चीजे थी उसमें से अभी अपने लोग को पता चलगा चल वाइँ वटा तेरी जरुवती नहीं है इसमें अब यह 93 वाला अभी अपने को चाहिए नहीं अपने को खाली चाहिए जुलाइक और एक सेप्टेमबर का इसके लिए को उसने क्या बोला है प्रीमियम 1.02 समझ रहे हैं कि आप लोग यहां पे इसको थोड़ा चाहिए तो करके नीचे ले ले लेता हूं मैं यहां पे जब 94 का मेरा एकसरसाइस प्राइज है तो बेटा वह अपने को प्रीमियम कितना बोल रहा है वह अपने को प्रीमियम बोल रहा है 1.02 यहां पे यहां पे कितना बोल रहा है वह यहां पे वह अपने को प्रीमियम कितना बोल रहा है बेटा 1.64 1.64 समझ में आ गई बाते हां आपको एक बात बता दू कि वही देखो end of the day आप revise करने वाले हो हमारी magic book से तो जब आप magic book से revise करोगे तो वहाँ पर आपको currency options के उपर जाना पड़ेगा currency options एडा okay let's go to currency options तो अपना भी जो step हुआ है उसको मैंने यहाँ पर systematically लिखा हुआ है तो वो भी आप लोग को बता दू तो इसके लिए मैंने इस चीज़ के ओपर बहुत focus किया है कि क्या करना identify to take a call option या put option importer है उसको buy करना है foreign currency exporter को sell करना है foreign currency कब वो call option देगा if option contract is in foreign currency ठीक है मतलब अगर इंडिया importer है and contract जो है वो dollar के terms में denoted है one dollar equal to rupees then in that case it will take a call option otherwise home currency में ही denominated है home currency में ही denominated है then in that case it will take a put option and or vice versa for exporter so just आपको एक idea दे दिया है कि जो आपका magic book है उसमें भी ये चीज़ बहुत clear है contract is of currency उस per unit rate is given that is if premium is 1 rupees equal to 2.1 jpy जैसे कि अभी अपने वाले case में था उसमें उसने दिया वा था that equal to 2.1 jpy 341 jpy 3.14 1.95 jpy मतलब the contract is in terms of rupees 1 rupees right so local currency में था बराबरे तो इसके लिए अपन लोग ने लिया था put option contract is in यहाँ पर means contract is in rupees अगर समझो premium दिया है 0.85 euro मतलब contract is in dollar समझे न तुम लोग so that's a very important thing कि इसके basis पर अपने को समझ में आ गया है call लेना है put लेना है अब next level पर जाएंगे जहां पर अपन लोग options contract और वो सब चीजों की बाते करेंगे चल्ट आ जो मेरे next question के उपर again a part of ICAI module and अब अपना रहे है question number audio 6 के उपर जी हाँ आप module है अगर आपके पास optimized well and good optimize से कर लो otherwise आपके पास अगर ICI module है वहां से भी कर सकते हो कोई problem नहीं चल्ट let's start guys can you start an american firm is under obligation to pay interest of canadian dollar 10 lakh 10 000 and canadian dollar 7 lakh 5 000 can dollar on 31st of july and 30th september respectively the firm is risk averse and its policies to hedge the risks involved in all foreign currency transactions मतलब American firm है वो बोलती है जर्रा भी risk हम को लेना ही नहीं है and therefore it will enter into a hedging hedging कैसे कर रहे है आपे यह लोग by utilizing currency options finance manager is of the of the firm is thinking of hedging the risk considering two methods that is fixed forward or option contracts it is now 30th June following quotation regarding rates of exchange US dollar per Canadian dollar from the bank were obtained तो देखो क्या दिया है 0.9284.9288.9301.9356 पहली बात में आपको भूचता आपको पता हो न अच्छिए कौन दोनों में strong currency है dollar US dollar strong Canadian dollar strong but obvious US dollar is a stronger currency US dollar is a stronger currency just आपके info के लिए बता दू मैं that Canadian dollar one Canadian dollar is equal to possibly rupees 62 and अगर American dollar की बात करेंगे तो इस अप्रोक्सिमेटली 83 obviously US dollar is a strong currency थोड़ा दिमाग लगा इन्होंने देखो क्या दिया 0.9284 मतलब क्या सुनो मैं पहले Indian rupees के टाउन से बताता हूं तो तुम लोग को थोड़ा चमकेगा फिर तुम लोग दिमाग लगा पाऊं वन डॉलर इक्वल टू रूपीज 83 बड़ा बड़ है अगर यही मैं को जब बन रूपीज लिखना होता है ना तो आता है is जिरॉपॉइंट के टमस में दिया है ना मतलब बेस में वीकर करेंसी है ड्यवण कोनेडियन डॉलर के टमस में यह चीजज धी यहीं यह होता अगर 1.134 slash 1.136 तो इसका मतलब US dollar के terms में दिया होता, क्योंकि 1 से जाद है न तो strong currency is at the base base मतलब per unit terms में किसका दिया है, तो यहाँ पे because 0.9284 मतलब 1 से कम है 0.0 के terms में दिया होता है न तो इसका मतलब the weak currency is at base which is Canadian dollar ठीक है, so 1 per unit किसका है, Canadian dollar का दिया है, and फिर दिया है, 1 Canadian dollar equal to this, समझ में आया so यहाँ पे खली एक reference point के लिए आपको मैं लिकवा देता हूँ, 1 Canadian dollar is equal to 0.9284 अपना अमरीकी dollar slash 0.9288 इंडिया का dollar, अपना US का dollar ठीक है चलो, फिर 1 month forward दियावा है, and 3 month forward दियावा है then price for a Canadian dollar slash US dollar on a US stock exchange payable on purchase of option contract size Canadian 50,000 dollar are as follows अब यह देखो, यह contract size और यह सब चीज़े इसमें आ रही है, ध्यान से, दिखे ना, तो मैंने बुला ना, level एक करके अपन बढ़ाते जाएंगे, मजा आते जाएगा, price for Canadian dollar slash US dollar option, on a US stock exchange, cents per Canadian dollar, highlight करके रखो, किदर क्या use करना है, वो मैं बताऊंगा, don't worry, payable on purchase of the option, जिसका contract size is Canadian dollar 50,000, highlight करके रखो, कैसे क्या use करना है, बताऊंगा, don't worry, are as follows, strike price 0.93 अगर चाहिए, जुराय का call, 1.56 का premium पे करना पड़ेगा, पर premium कितना है, कितना cents per Canadian dollar, 0.94 चाहिए, इतना premium, 0.95 चाहिए, इतना premium, और अगर आपको put चाहिए, तो इतना premium पे करना पड़ेगा, ओके कोई, सो ये मेरे strike prices है, call चाहिए, put चाहिए, उसी सबसे premium भी दिया हुआ है, and then we have to decide, अब आप मिर को पहले बताओ, कि यहाँ पे अपन क्या लेंगे, call लेंगे या put लेंगे, सोच समझ के बाताओ, कोई गाई नहीं अपने को, अपने पास पूरा अपना system ready है, so we don't have to worry at all, अपने को टेंचन लेनी की ज़रूती नहीं है, अपन को यहाँ पे decide कर रहा है, कि what are we going to take, call or put, अभी देखो, सुनो इदर, क्या है, सीन देखो, an American firm is under obligation to pay interest of Canadian dollar, तो risk किसको है, American वाले को है, Canadian dollar में तो invoice denoted है न, चलो आओ बई, एकदम इसको है न, systematically based से कराना चालू करता हूँ, तो तुम लोगो फटा-फट समझते जाएगा, question 36 का मैं तुम्हारे को करवा रहा हूँ, solution, ठीक है, कभी भी मैं तो कोई भी sum चालू करता हूँ न, लिखी लेता हूँ बई, कौन importer है, कौन exporter है, currency, risk management, so अब importer, कौन है, American firm is under an obligation to pay interest, so pay इसको करना है, वो importer हुआ, तो यह American, मतलब डॉलर वाला हुआ, exporter Canadian हुआ, अब यहाँ पर interest पे करना है, हो सकता है, यह Canada वाले ने इसको loan दिया होगा, और interest पे करना है, American वाले को, that's okay, अपन इंपोर्टर, एक्सपोर्टर की टेम्स में बोले एक ही बात है, invoice, दो invoice हिएं पे करना है, साथ लाग पाच अजार अच्छा डेट्स क्या है 31 जुलाइ 30 सेप्टेमबर 31 जुलाइ 30 सेप्टेमबर नेक्स्ट सब्सक्राइब करनेजमेंट किसका हुआ अगर इन्वाइस कनेडियन डॉलर में है करेक्ट तो करन्सी रिस्क हुआ अमेरिका वाले का सो अमेरिकन डॉलर जो मेरा इंपोर्टर है ठीक है क्यों मैं यह इडेंटिफाई कर रहा हूँ मेरे उस फॉर्मैट के लिए बत्ता अब मेरा वह फॉर्मैट में मैं सेट करने की कोशिश करूंगा ना बस उसी के लिए मैंने यह करवाया है तुम लोग को समझ में आ गया मुझे यहां पर इडेंटिफाई करना है न क्या के कॉल आएगा या पुट तो मैं इधर जाता हूँ मेरे आहां फॉर्मैट के उपर अब मैंने इडेंटिफाई कर लिए बहुत सी इंपोर्टर है तो देखो कौन से करन्सी में आप लोगों को दियावा है है question यह मैंने और या इडेंटिफाई कर लिया है इस गिवन इन तर्म्स आफ कनेडियन डॉलर इस गिवन इन तर्म्स आफ कनेडियन डॉलर के तर्म्स में दिया हूँ है आपको करंसी सो वी विल राइट यहर अध करंसी कोटेशन इन टर्म्स ओफ वन कनेडियन डॉलर अब देखो अमेरिकन इंपोर्टर के इस आप से सोच रहे हो तो वो क्या हो गया देट इस इन फॉरिन करेंसी टर्म अगर वन डॉलर इस इकल तो वह तो वह लोकल करेंसी हो जाता कि अपनों किसके एंगल से सोच रहे हैं सब कुछ American dollar importer के एंगल से उसका रिसक है so currency quotation is in terms of one Canadian dollar that is in foreign currency terms therefore आप आजाओ यहां पर importer है foreign currency के terms में है क्या लोगे आप you will take a call option अब तक तो मैंने पूरा सम नहीं पड़ा है इधर ही मैंने identify कर लिया सबसे important boss currency options कर रहा हूँ मुझे ये तो पता चले कि मुझे क्या लेना है call option के put option मेरे को लेना है call option तो सर्य किसके basis पे determined होता है यह जो आप विए को question में करंशी का quotation दिया हुआ है उसके basis पे decide रहीं करंशी के कोटेशन के basis पे decide होगा यह जो करंशी का quotation दिया हो है न उसके basis पे यह decide होगा simple और यह मैंने तुम लोग को जब मैं अभी समझा रहा था और यहां पे समझा रहा था तुम लोग मैंने बहुत सारे examples दिये तो यह currency rate के basis पे यहां पे decide करना है simple okay clear everybody so that's how the system works तो यह रहा फॉरेक्स रेट्स डिनॉमिनेटेट इन फॉरें करेंसी तो फॉरेक्स रेट्स जिस करेंसी में फॉरेक्स रेट्स बोल लो या इसको फॉरेक्स quotation बोल लो फॉरेक्स रेट्स या इसको फॉरेक्स quotation बोल लो फॉरेक्स रेट्स या एक्स बोल लो so that means के यहां पर अपन लोग ने अल्रेडी क्वेश्चन में इडेंटिफाइग कर लिया है बेटा क्या के इस इन टर्म्स आफ वन कनेडियन डॉलर रिस्क अमेरिकन का है तो उसके लिए कनेडियन डॉलर क्या हुआ अब आगे क्वेश्चन में देखो अभी आगे क्या बोला है अकॉर्डिंग तुम लोग थोड़ा सा क्वेश्चन को देखो बराबर से यहां पे देखो उसने क्या बोला है तुड़े इस जून वेश्चन में अगर आप लोग में देखा होगा ना इट इस नाओ जून 30 इट इस नाओ जून 30 सो टुड़े इस जून 30 अब अगर आज जून 30 है देन इन दाट केस ध्यान से समझना आपको यहां पे देखो क्या बोला है तुपे इंट्रेस्ट केनेडियन डॉलर ऑन 31 जुलाई मतलब एक महीने बाद इफ उप्शन आ टू बी उज़्चन शुट बी बॉट अट इस ट्राइक प्राइज ऑफ 94 सेंट्स मतलब यहां पे यह बाले के लिए मिरको exercise prize 94 सेंट का लेना है यह बाले के लिए मिरको exercise prize 94 सेंट का लेना है समझते हैं वह आप लोग क्वेशन को बहुत बारी किसे पढ़ना पड़ता है यह आपे यार अज़ख थोड़िये और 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 दूसरा दूसरा क्या बोला है वो लोग ने and three month option at a strike price of 95 cents question में उसने वो भी दे दिया है boss कि यहाँ पे अपने को exercise price लेना है of 95 cents of 95 cents gotcha everybody तेखो अब मैं इसको systematically next phase पे लिख सकता हुगा के today 30th June one month three month one month three month one month वाले के लिए क्या बोल रहा है वो 94 cents का exercise price freeze कर दो भाई and three month के बाद 95 cents का exercise price is दन गाइस सम अब अपने पास पूरी तरह से ओपन है अब सुनों अपने को क्या बोला है उसमें अपने तो कॉल आप्शन फाइनल करी लिया है तो पुट को माइनस माइनस इस इस आवू सिंप्लिफा एक्वेस्टन इतने सारे चीजे थी उसमें से अभी अपने लोग को पता चल चल वाई वटा तेरी जरुवती नहीं है इसमें भी यह अभी अपने को चाहिए नहीं अपने को खाली चाहिए जुलाइक और एक सेप्टेमबर का इसके लिए उसने क्या बुला है प्रीमियम बन पॉइंट जीरो टू समझ रहे हैं कि आप लोग यहा यहां पर जब 94 का मेरा एक्सराइस THOMPS है तो बेटा वह अपने को प्रीमियम कितना बोल रहा है वह अपने को प्रीमियम बोल रहा है वा प्याष्य हा वह अप्य हैं प्रीमियम बोल रहा है बटा Вс006оюникомज में आ बातेत हां बेटा जीी सो अब यह पूरा information लिखके what we have done is we have ensured that मेरा exercise price of one month expiry and three month expiry आ गया premium price of मेरा one month expiry and three month expiry आ गया बस अब इसको properly execute करना है and now that is what we are going to start that is what we are going to start कितनी सारी चीज़े यह पूरा कट हो गया यह सब चीज़े कट हो फाल दूगी अब अपने पास बचाए खाली जो relevant है वह तो अब मैं इसको पूरी तरह से अब एक करके वापस से इसको लेगे जाते तो फॉर्स पहले अपन लोग फोकस करेंगे वन मन्त वाले के ऊपर ठीक है दो अप्शन अपने पास एक आप्शन है कि अपन फॉर्वर्ड में जाए उसको देख लेंगे वो तो सिंपल सा चीज है और वर्वर्ड तो अपन देखो स्ट्राइक प्राइस कितना दिया है उसके भी पहले देखो यहां पर बहुत स्पेसिफिकली उसने बुला है डैट कॉंट्राइट साइज इस ऑफ 50,000 कनेडियन डॉलर अपने को पेमेंट कितना करना है फर्स्ट फेज में 10,10,000 कनेडियन डॉलर तो इसका मतलब क्या हुआ देखो इदर पूरा फर्स्ट मन्त वाले का ही उसमें कर लेता हूं मैं तो फर्स्ट मन्त का जो है मेरा दैट इस ऑफ 31st जुलाइट इस ऑफ 31st जुलाइट अब अगर यह 31st जुलाइट का गेम है और इस ऑफ कनेडियन डॉलर तैन लाक तैन थाउजन है बट वन कॉन्ट्राइक इस ऑफ कनेडियन डॉलर फिफ्टी थाउजन इसका मतलब क्या हुआ देरफर टोटल कितना कॉंट्रेक्ट आएगा समझते हो ना तुम लोग एक कॉंट्रेक्ट में डॉलर पच्छा सदर आ सकता है टोटल अपने को डॉलर तैन लाक तैन ताउजन करंसी ऑप्शन से हैज करना है त फिफ्टी थाउजन इक्वल तू टेन लाक तैन थाउजन डिवाद बाए फिफ्टी थाउजन और यह आता है ट्वेंटी पॉइंट टू जीरो कॉंट्रेक्ट्स तो अब्यूसली यह राउंडिंग अफ को अपने को क्या करना है इस राउंडिंग अफ को उनना ने बोला ह है फॉर्वर्ड रेट एस दे बेस्ट एस्टिमेट ऑफ स्पॉर्ट तो देर्फर वाट वी विल दू इस ट्वेंटी कॉंट्रेक्ट्स ओप्शन का यूज करेंगे पॉइंट टू वाला जो है उसको फॉर्वर्ड के थू करेंगे इसका मतलब क्या हुआ डॉलर टैन लैक त्रू ओप्शन्स एंड डॉलर टैन ताउजन कनेडियन डॉलर लिखो बही आगे डॉलर 10,000 त्रू पॉटवर्ड और इसको भी चाहिए तो यहांपे मैं स्पलिट कर देताू इसको भी चाहिए तो मैं यहांपे स्पलिट करके यदर लिखा देता हूँ के भाई ये कैसे आया, so 20 contracts into dollar 50,000 per contract, dollar 50,000 per contract, जे बात, अरे बाबा, जे बात, समझ में आई बात, एकदाँ मस्त में, सेम टू सेम चीज, सेप्टेंबर वाले के लिए भी जो 3 month expiry है, उसके लिए भी आपन कर सकते हैं, अब एकदम easy-peasy होगे अपने लिए चीज़े, गॉट इट गाइस, चलो, अब इसको, इसका calculations भी बता देता हूँ मैं, तो एक अपना पुरा चीज, सॉट आउट हो जाएगा, फिर अगर मैं आपको बोलू, बाके का कुछ से ट्राइ करो, तो भी आप लोग कर पाओगे, प्रॉब्लम नहीं है, अब मेरे को यहाँ पर बताएगे, यह dollar 10,000, Canadian dollar 10,000 को तो forward market में settle करना है, वो बार हो गया, अब आ गया, मैं मेरा Canadian dollar 20 contracts के उपर, तो समझो, अब यहाँ पे मेरे पास 20 contracts है, वन मन्थ expiry का ही गेम चल रहा है मेरा, तो वन मन्थ expiry का गेम है, 20 contracts है, तो 20 contracts है, मतलब कितना हुआ, 10,000 Canadian dollar, 10 rack Canadian dollar, और 1 Canadian dollar, एक contract 50,000 का है, उसका कोई problem नहीं है, अब मैंने तो final कर लिया है, क्या, कि अगर यहाँ पे होता है, तो 0.94 cents मेरे को पे करना है, अब market उपर गया, क्या नीचे मैं exercise करूँ के नहीं कुछ बोला ही नहीं है, तो मैंने आपको last time क्या वाद आता, if nothing is said, आप by default exercise करोगे, आप default exercise करोगे, तो क्या 0.94 के हिसाब से, मतलब, मतलब, therefore, देखो, क्या बुला है, 1, कितना बुला है, 0.94 का मेरा यहाँ पे payment जाएगा, किसके सामने, so 1 Canadian dollar is equal to 0.94, US dollar मेरे को pay करना पड़ेगा, US dollar मेरे को pay करना पड़ेगा, यह मेरा strike price है, यह मेरा strike price है, तो strike price इस हिसाब से मेरा है 0.94, correct, so I will say, बहुस एक Canadian dollar के सामने, अगर 0.94, US dollar का मेरा strike price है, यह मैंने freeze कर दिया है price मेरे लिए, तो मतलब अगर 10,00,00 Canadian dollar जाता है, तो कितना आ जाएगा, बोलो बोलो चल चल, it is, it is US dollar 9,40,000, समझ में आ रहा है आपको everyone, got it, so dollar 9,40,000 तो confirm गया, plus जैसा last time बात हुआ था अपना, plus premium भी जाएगा, अब इसका जो premium calculation है ना, वो इतना easy नहीं है, ध्यान से समझदा, premium calculation में बड़ी बात नहीं है, but उसका जो thought process है, वो बहुत सही है, ध्यान से सुनना बिटा, अगर मेरे को जुलाई का, ये 0.94 का strike price मैंने freeze किया है, तो मेरे को जुलाई का, premium कितना पे करना है, 1.02 cents per Canadian dollar, बड़ावर है, अब इसको तोड़ा interpretation करते हैं, अपन इंडियन पैसो के terms में, अब इसमें बहुत clearly उन्होंने बोला है, किया के, price for a Canadian dollar, US dollar option, on US stock exchange, payable on purchase of the option, are as follows, तो कितना 1.02 cents per Canadian dollar, पे करना है, तो premium कितना पे करना है, 1 Canadian dollar के सामने, 1 Canadian dollar के सामने, 1.02 cents, ये cents क्या होता है, अब सुनो, 1 US dollar is equal to 100 cents, इतना बारी, चीज है न, इस question में, as a student दिखेगा नहीं, आप क्या करोगे बता है, as a student, हाँ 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 ये हो गया ठीक है, हाँ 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 ये 1.02 है, हाँ हाँ हाँ, 0.0102 किया, हो गया, अरे कैसे हो गया, भाई, इसके पीचे का logic तो देखो, ये है, 1 US dollar is equal to 100 cents, बराबर है, तो 1.02 cents, कितना US dollar हुआ, क्योंकि अब ताख अपन लोग तो सब US dollar के terms में कर रहे हैं, तो अपन लोग करेंगे, इसको cross multiply, तो देखो कितना आता है, it will be 1.02 into 1 upon 100, तो कितना आता है, देखो ज़रा, 1.02 into 1 divided by 100, and that is, US dollar 0.0102, है, सब्जगड़ू, समझे, सो आपको premium कितना पे करना है, कितना पे करना है, correct, see, 1.02 cents is equal to, US dollar 1.0.0102, so therefore, 1 Canadian dollar equal to, US dollar 0.0102, right, right, so अब यहाँ पे वही बोलना बढ़ेगा, आपने को, भाया, क्या, कि, कितना प्रीमियम जाएगा, करो, so 10,00,00, into 0.0102, and that is, that is, US dollar 10,200, तो यह आगया, मेरा प्रीमियम, प्रीमियम कितना आगया, US dollar 10,200, so in short, in short, options के थू, for one month expiry, मेरा 950,200 जा रहा है, बट अभी भी, 10,000 dollar का exposure, forward के थू, complete होना बाकी है, वो भी कर लेते हैं न या, please, so, so, total outlay, one month expiry का, एक दाउन डीटेल में, आप लोगों को explain कर रहा हूँ, तो एक एक चीज पता होनी चीज़, आपको राइट, यहाँ पर, जो dollar, Canadian dollar 10,00,000 है, उसके लिए, कितना US dollar गया, मेरे को तो मेरे currency में सब convert करना है न, dollar 9,40,000 गया, premium जो pay किया, उसके लिए कितना गया, यह वापस से थोड़ा सुनना, अगर आप लोगो premium में doubt गया तो, ठीक है, एक Canadian dollar के लिए, 0102 US dollar पे कर रहा है, तो 10,00,000 Canadian dollar के लिए, 10,000 US dollar पे करना पड़ेगा, 10,200 US dollar, बना रहे के नहीं, plus forward, कितने के लिए, 10,000 dollar के लिए, अभी देखो यहां पे क्या, कैसे forward का क्या करेंगे, आ जाओ, यहां पे question पे, now, oh, directly वो लोग ने दे दिया है, one month forward, and that is 0.9301, oh, इसमें by ask का मच मच नहीं दिया, तुम लोग बज गए, so, यहां पे, we will write down, one Canadian dollar, equal to, 0.9301, US dollar, तो, अगर, 10,000 है न, Canadian dollar, जो अपन लोग, Canadian dollar, 10,000 forward exposure पे डाले, तो, 10,000 Canadian dollar के लिए, कित्यना, so, 0.9301, into, 10,000, and it is, US dollar, 9301, US dollar, 9301, and finally, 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 अपने को पता चल गया है, टोटल आउट फ्लो, अगर, मैं ये लेता हूँ, तो, कित्रा होता है, 940, 10,200, 9301, 959,501, मेरे जेब से जाएगा, समझ में आई बात, very good, सबाश, और अगर, ये ही मैं forward लेता हूँ, तो, सर, क्यों कर रहे हो forward, because directly दे दिया है, तो, यार, easily हो जाता है, तो, इट विल बी, डॉलर, 10,100,000, इंटू, सिद्धा सिद्धा, 0.9301, से multiply करना है, ये आता है, इंटू, 0.9301, सो आता है, US, डॉलर, 939401, और मैं आपको एक बात बोलू, मेरे लिए बेटर है, कि मैं forward जाओ, currency option के जंजट में ना पड़ू, तो, इट कैंड बी आइधर वेस, बट, समझ में आया, मजा आया करने में, सूपब, तिक्या ला, systematically किया है, systematically मतलब, एक-एक step by step बता है, अब, अब यह समझाने के लिए था, वो सकते है, exam time तक, आप लोग और इसको, दो या, तीन बार revise कर लोगे, जब आप दो-तीन बार revise कर लोगे, तो आप एक format, एक shortcut format निकालोगे, फड़ा-फट हो जाए, तो, बट मेरे लिए, मेरे लिए, माई लेवल, I have to teach you from the basic, तो मैंने तो इदर एक, एक पॉइंट को, अलग-अलग तरीके से, split करवा के लिखा, मतलब यहाँ पे आप लोगो, यह explanation भी, मैंने detail में दे दिया है, कि यह कैसे 1.02 cent, will be converted into US dollar 0.0102, समझ रहे हैं, और इसी के साथ, मेरा यह 1 month वाला complete हुआ, expect मैं करूँगा, कि क्या आप लोग अभी यह 3 month वाला, कुछ से कर लेंगे, as a homework, 101% कर ही पाएंगे, और यह ICI के module का ही सम है, optimize का सम है, तो सब है आपके पास, solution भी available है, all you have to do, is just apply, whatever has been taught, आपके लिए, इसी लिए छोट रहा हूँ, so that, yes, you also get a hang, of things, of how it is to be done, वैसे भी अपन लोग ने, यह तो final करी लिया है, के call लेना है, और वो भी कौन सा वाला, 1.64 वाला, वो भी अपना strike price तो clear है, क्या, 0.95, just application करना है, that's it, चीज़े सब अपने पास numbers, almost ready ही है, एक है नहीं, $7,05,000 है, उसको divide कर लो, $20,000 के साथ, $50,000 के साथ, तो आता है, 14.1, मतब सवदा कॉंट्रेक्ट लेंगे, बाकी का, यह देखो, सवदा कॉंट्रेक्ट लेंगे, बाकी का $5,000, forward market में, और strike price दिया था, contract value दिया था, तो कितने number of contracts है, वो निकालना सीखे अपन लोग, एंड उस basis पे, अपने को पता चला की, कितना अपना premium भी जाएगा, और बाकी का, forward market में, वो connect हो जाएगा, समझे गड़ू, तो यह वाले questions से, अपन लोग ने lot size निकालना सीखा, ठीक है, यह देखो इधर, अगर आप magic book का यह खोलेंगे तो, see, कैसे अपन लोग ने lot size निकाला, Canadian dollar 10,10,000, यह दे, अपना यह example लेता हूँ, so that अपने को फटा फट connect हो जाएगा, Canadian dollar 10,10,000, upon, value of contract कितना था, मुझे मिल गए 20.20 contracts, समझ गया सर, बट अभी देर note बहुत important है, convert the total transaction amount in the same currency, as that of option contract, using the exercise price, अपने को इस question में वो जरूवत नहीं पड़ी, क्योंकि अपना Canadian dollar, Canadian dollar, value of one contract, और total transaction amount, दोनों भी same currency में था, तो सर क्या ऐसा भी होगा, कि ये दोनों अलग-अलग currency होंगे, the answer is yes, and next sum में अपन वो ही करने वाले, दीरे-दीरे step बढ़ाऊ न, पहले आप लोगको यहाँ पे, ये चीज़ क्लियर करवाई, अब आप लोगको contract size निकलवाना सिखाया, plain vanilla contract size, कि बही चलो, मेरा अगर इतना 10 लाग, 10,000 डॉलर है, 50 लाग Canadian डॉलर है, उपर का Canadian डॉलर है, तो कितना contract बनता है, अब जो आएगा question, उसमें transaction amount अलग, value of one contract अलग, तो आपको क्या करना है, नोट में लिखाया है, उसको apply करेंगे, don't worry, फिर if the contracts are in decimal, जैसा अपने case में था, तो round of the number of contracts, to lower whole number, तो अपन लोग ने 20.20 को, convert किया 20 contracts में, and remaining amount can be hedged through forward, जो अपन लोग ने किया, so transaction amount अपना था, Canadian dollar 10,10,000, उसमें से exposure अपन cover कर रहे थे, Canadian dollar 10,00, तो exposure to be covered by forward अपना आया, dollar 10,000, कौन सा, Canadian dollar 10,000, समझ में आ गया, everybody, so this is how, we did, अब इसमें into strike price देगो, इदर लिखा है, if forwards are in other currency, again, वो next level पे, इदर तक का level, अभी अपना cover हो गया, यह इतना part, अभी अपना cover हो गया, इस question में, यह वाला part अभी अपना cover हो गया, इस question में, यह वाला part अभी, बाद में, so, जो मैं अभी आप लोगो, green में highlight कर रहा हूँ न, green में जो highlight कर रहा हूँ, वो next कुछ questions में आएगा, so, इसका, यह step two में दो parts है, एक पहले contract, number of contracts निकालना, वो हमने निकाल लिया इसमें, बट उसमें भी कुछ variation आ सकता है, वो next question के दुरू, exposure covered by forwards, अपना पूरा currency to currency चल रहा था, कोई tension नहीं है, बट अगर उसमें भी currency बदला, तो वो next उसमें देखते है क्या है, right, so, that's how it works, number of contracts 17.17, to be rounded off to 17, अभी अपना 20.20 था, अपने 20 contracts पे, उसको round off किया, clear everybody, so, यह देखो second question से, part 2, step 2, step 3 की, काफी सारी चीज़े, समझ में आ गई, clear everybody, done, इसी के साथ होता है, यह, मेरी तरफ से currency options का, third question, एक basic वाला लिया था आपको, Morris computers, फिर JPY वाला, and will be done and dusted, with this whole concept, और एकदम, मस्त, मस्का, smooth, विद एक एक चीज़ अपन लोग यहां पे, बनाते जा रहे, as a pro forma, without any issue, right, sure, good, moving on, चलेंगे अभी next question के उपर, and, what is the enjoyment, that question is question number 39, जी, आपके module में से, आप open कर सकते हो, आजाओ, XYZ Limited, will need, Euro, no, Pound, 3 Lakh, in 180 days, in this connection, the following information is available, spot rate दिया है, 1 Pound, equal to, dollar 2, forward rate, as, 180 days, forward rate दिया है, interest rates दिया है, और यहाँ पे, देखो, उन्हाने बोल दिया है, a call option, on, pound, that expires, in 180 days, as an exercise price, of dollar 1.97, on a premium of dollar, 0.04, एक बात बोलू, question में, दे दिया है, a call option, use करना है, लो, डर गया हमारे, उनको पता है, अपन तो, correct देने वाल है, तो अपने साथ, वो चीज़ यह लोग ने, यह बार नहीं खेली है, next, जो नया है, वो इस question में, यह है, जो मैं आप लोग के साथ, discuss करना चाहूंगा, XYZ has forecasted, the spot rates, 180 days, hence as below, future rate, probability 25%, 1.95 का 60%, 2.05 का 15%, which of the strategies is most preferable, forward, money market edge, no hedging के लिए, मैं यहाँ पे नहीं आया हूं, मैं आपके साथ, यहाँ पे आया हूं, an option contract के लिए, आओ, solve करते हैं, यह वाला question, and please, उसके पहले, 2 minute लेके, अगर question को solve, I mean, go through कर लो, तो बहुत अच्छा रहेगा, वैसे आपको कली, यहाँ पे जो basics है, वो मैं लिखवा ही सकता हूं, या, कोई उसमें, मेरे को हर्जा नहीं है, question 39, I guess, right, so, कौन है, XYZ कंपनी है, जो USA की firm है, उसको क्या करना है, will need pound 3 lakh, क्यूंकि भेजना पड़ेगा, तो XYZ कौन हुआ, importer, so, importer, exporter, ठीक है, importer अपने यहाँ पे क्या denote करता है, जिसको payment, अपने को payment की जरुवत है, उसको अपने को payment करना है, so, यहाँ पे importer कौन हुआ है, US firm, XYZ, जो एक dollar firm है, exporter कौन हुआ है, जो एक pound का firm है, फिर, invoice कौन से currency में, अगर तुम लोग देखोगे, तो invoice है, pound में, तो मतलब currency risk, किसको रेवो manage करना है, currency risk बेटा, किसको manage करना पड़ेगा, dollar को manage करना पड़ेगा, मतलब XYZ, जो company है, उसको currency risk, manage करना पड़ेगा, spot rate, one pound equal to dollar two, और बाकी सारा, सब information, यहाँ पे अपने पास, available है, अब अगर suppose, इन्हों ने नहीं दिया होता, नहीं देता, जा, क्या नहीं दिया होता, यह call option word, इन्हों नहीं यहाँ पे नहीं यूज किया होता, तो क्या आप खुछ से find out कर पाते क्या, the answer is yes, आपको पता है, importer है, importer को pay करना है, pay करना है, तो अब आपको देखना है कि, कौन सी currency में दियावा है, so आप लोग note करेंगे, कि foreign currency में है, देखो जिसका risk है, dollar वाले का risk है, उसके लिए, कैना हिसे यह foreign currency में दियावा है, one pound equal to, question में देखो, quotes कैसे दियावा है, one pound equal to, dollar two, so ऐसे situation में, importer है, और foreign currency में दियावा है, then in that case, we use the call option, ठीक है, और question में भी वही है, तो एक cross check हो गया, एक अपने को confidence आ गया, कि हाश सही जा रहे है, हाश सही जा रहे है, got it, done, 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 अब आगे बढ़ते हैं, इस question में, call option that expires in 180 days, as an exercise price of, dollar 1.197, and premium of this, so अब यहाँ पे अपन लोग लिख लेंगे, क्या, अपने को उन्हों ने दिया है, कि call option यूज करने वाले हैं, अपन, जब भी भी options यूज करते हैं, अपने को दो चीजों की सक्त जरुवत होती है, क्या, एक होता है exercise, price, इसको अपन strike price भी बोलते हैं ना, प्यार से, correct, और दूसरा होता है, premium, अपने case में अगर आप लोग नोट करोगे, तो exercise price देखो कितना है, dollar 1.97, dollar 1.97, and premium देखो कितना है, premium है dollar, point 0,4, समझ में आगया आप लोग को everybody, अब देखो आगे इस question में क्या हो रहा है, द्यान से समझना, वो लोग बोल रहा है, that XYZ has forecasted the spot rates, 180 days, hence, as below, future rate, अब सुनो, अगर future में rate हो गया, dollar 1.91, ठीक है, call option है, we want the market to go up, तब अपने लिए फाइदा होगा, अपने exercise price freeze किया है, dollar 1.97 पे, we want the market to go up, अपने यहाँ पे तो dollar 1.91, बन, नीचे चले गया यह तो, कोई मतलब ही नहीं बना, फिर तो अपने लिए, समझ रहे हैं कि आप लोग, therefore, यहाँ पे, क्या आप exercise करोगे, क्या first situation में, the answer is no, I will not exercise, second situation में, exercise करोगे क्या, नहीं, again 1.97 से नीचे गया, third situation में, yes, third situation में, मैं जरूर, जरूर, इसको exercise करोगा, for sure exercise करोगा, अब उसको utilize, इसको कैसे लिखके बताना है, वो मैं बताता हूँ आपको, आओ, presentation इसको कैसे करेंगे, तो मैं बोलूँगा कि यहर देखू, expected rate, जो है अपना, ठीक है, 180 days के बाद, dollar 1.91, तुम लोग ने एक चीज़ नोट की, everything is in terms of euro, pound, जो भी है वो, इस question में, everything is in terms of pound only, यह देखो, a call option on pound, has an exercise price of dollar 1.97, जब ऐसा लिखा हूँ न, कि dollar 1.97, इसका मतलब दूसरी currency के terms में है, मतलब, one pound equal to, यहाँ पे भी one pound equal to, यहाँ पे भी one pound equal to, इसके लिए सब जगे, constant है, सब जगे one pound के terms में दियावा है, तो अपने को tension नहीं है, smoothly यह sum को solve कर सकते हैं, next जो sum है, last sum, उसमें तोड़ी game बदलेगी, तब मैं बताऊंगा क्या करना है, for now, let's continue, so अगर dollar 1.91 हुआ, आपका exercise price है, dollar 1.97, you want the market to go up only, then you will exercise, तो आप exercise करोगे ही नहीं, यहाँ पे note लिखना बहुत ज़रूरी है, इस चीज़ का, since, we have taken the call option, we want, we want, or rather we will exercise the option, we will exercise the option, only if dollar goes up, only if dollar goes up, okay, if dollar goes up, that is more than dollar 1.97, dollar 1.98 and above, ब्राहर है, dollar 1.98 and above, but अगर उसके नीचे गया, if it is, less than dollar 1.97, we will never exercise the option, we will not exercise the option, समझ में आ गई आप लोग सब लोग को ये बात, तो बोलो, yes sir, yes sir, बहुत बढ़िया, good, चलो, done, now, let's move things ahead, अब चीजों को अपन लोग आगे बढ़ाएंगे, अब देखो, पहला expected rate आया, dollar 1.91, बहुत clean इदर मैंने लिखा, if it is less than dollar 1.97, you will not exercise, तो अपन लोग exercise नहीं करेंगे, तो exercise option, no sir, बहुत रहे, तो अपन लोग इदर लिख लेते हैं, no, और उसका reason हम नहीं आप इनोट में लिख दिया है, तो अपने को tension भी नहीं, sir, exam में ये reason लिखके आना है, बताओ examiner को आपको ये सब चीज़ें आती है, जितना शुगाफ करोगे examiner के सामने, इतनी अच्छी बात है, बता रहोगा आपको, exercise option, the answer is no, ठीक है, तो अब exercise नहीं करोगे, तो in short आप इतना ही पे कर दोगे, हाँ sir, बिल्कुल इतना ही पे कर दोगे, so total payment, अब सुनो, अपन dollar 1.91 तो पे करेंगे ही करेंगे, but, कैना इससे अपनने यहाँ पे, premium भी तो पे करना पड़ेगा, बले ही आप exercise नहीं कर रहे हो, पर premium तो फिर भी आपका जाना ही जाना है, and that is 0.04, 0.04 समझ नहीं आप लोग, so per euro 0.04 premium में जाएगा, और बाकी जो exercise price है उसका जाएगा, so total हो गया आपका यह, hello, total हो गया आपका यह, dollar 1.95, ठीक है, कितने amount के लिए, 3,00,00, pound के लिए यह सब बराबर है, so यह इधर लिख देता हूँ मैं, amount, pound, 3,00,00, and अड़े यार भी जगा बहुत कम है यार इतनी साले, यह बनवा रहे हो तो लो, dollar, pound, 3,00,00, total कितना आता है, 3,00,00, into 1.95, 585, dollar, 585, dollar, 585, समझ गई क्या, नहीं समझे हैं मैं बता आता हूँ, देखो, 1,00, euro, sorry, pound, के सामने, dollar, 1.95 जा रहा है, तो अगर मेरा, 3,00,00, euro है, pound है, तो मेरा dollar कितना गया, 585, समझ में आया, बट इसका probability है, वो आपन लोग सब calculate करेंगे, टोट रहे हैं, ठीक है, तो यह हो गया पहला, अब एक बार पहला हो गया न, फिर बाकी सब फटा फट होगा, क्योंकि अपना process, system set हो गया है, दूसरा क्या है मेरा, सर दूसरा है 1.95, सुनो, समझे क्या, तो दूसरा अगर, मेरा dollar 1.95 आ रहा है, तो CDC सी बात है, मैं 1.95 के हिसाब से payment कर दूँगा न, मैं क्यो 1.97 के हिसाब से payment करूँ, मैं क्यों अपना रुक्सान करूँ, so I will take 1.95, exercise करूँगा, नहीं, जाएगा total 1.99 boss, क्योंकि, correct, वो भी तो जा नहीं है न, premium तो, वो तो मेरा lapse हुआ तो भी, जा नहीं है बेटा, उसका कोई respite नहीं है, amount 3,00,00,00 के लिए, कितना हो जाएगा, मैं एक काम कर सकता हूँ, जबाए तुम लोग के लिए एक काम कर सकता हूँ, तो इसको इदर कीच लेते हैं, तो ओड़ा सा यार अज़स्मेंट कर देए तो काम कीच लेता हूँ, और इदर probability मिखले बीचम, तो इतना मेरे जेब से जाने वाला इसका probability कितना है, फर्स वाले का probability है, 0.25, हो गहां, चब काम, ब्राबर है, तो 585 into 0.25, 146 to 50 जाने का chances है, तिक है, तिक है, तो अब मेरा आ जाता है, 146 to 50, डॉलर 146 to 50, ठीक है, चलो समझ में आ गया, चलो अब फड़ाफट उड़ाते जाओ, उड़ाते जाओ, भी सिस्टम, एक बार प्रोसेस सेट कर देता हूँ ना मैं, फिर मैं टाइम वेस्ट नहीं करता अपना, कुछ भी हो जाए, अभी मेरा आएगा, 3,00, इन्टू, डॉलर 1.99, यह आता है, 597, उसके बाद, 50 नहीं, 60 टक्का का मेरा, प्रॉबबबलिटी है कि यह होगा, 358, 200, $358,200, 3rd, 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 $2.05, एक्ससाइज, इसी का दिन का इंतिजार था, कि जा भाई तू इतना बड़ा हो, कि हम एक्ससाइज कर सके, एक्ससाइज करेंगे, एक्ससाइज, कितना है अपना, $1.97, कुछ भी हो जाए, जो प्रीमे में वो तो जाना ही जाना है, ठीक है, चलो अभी, pound 3,00, इंटू, $2.01, कितना होगा, बच्चा कितना है, 15%, यह कितना होता है देखो, 3,00, 2,01, 6,00, 6,00, तरी ता होज़ें, इंटू, 0.15, 90, 450, यह बेटा, साम जिगड़, बस, अब क्या बच्चा था, टोटल कर लो, कर लो, टोटल कर लो, 146, 250, 358, 200, 90, 450, 594900, इतना मेरे जेब से जाएगा, अब मैंने जब फर्स टाइम यह सम किया था, मेरा सम यहाँ पे मैंने रोक दिया था, बट इनों ने कहानी में और एक ट्विस्ट डाल दिया, समझ गे ना, तो अगर मैं, अगर मैं, करन्सी ओप्शन लेता हूँ, तो क्या होगा, अगर डॉलर 1.91 होने का 25% चांजिस है, तो उतना आमांट गया, डॉलर 1.95 होने का इतना चांजिस है, लॉजिकली यह मैंने इधर बता भी दिया है, तो उस हिसाब से मेरा पेइमेंट चाहेगा, इंक्लूडिंग दप्रॉबबलिटी नंबर्स अज वेल, अब मुझे याद है, मैंने फिर्स टाइम के यादा था वितरा करके, I was done, इन्हों ने फिर बात में और एक चीज़ एड़ कर दी और वो था इंट्रेस्ट और प्रीमियूम, इनका बोलना है हम 180 डेस पहले प्रीमियूम पे कर चुके है, उसके ओपर इंट्रेस्ट भी तो पे कर वाओ, बोला यार यह क्या बात है, हाँ, सीदी सी बात है, तो देर्फर, टोटल आउटले, कितना आएगा, हर बार करना है, हाँ, कर लेने का भी से, एक तो कॉल ओप्शन की वज़े से कितना गया, कॉल ओप्शन प्रीमियूम की वज़े से कितना गया, तो यह दो बहुप नहीं थे, ज़ोलर 594,900, कि अब इन्होंने आड कर दिया, प्रीमियम के उपर, इंप्रेस्ट और सो, इन्होंने आड कर दिया, इंप्रेस्ट और प्रीमियूम, कितना रहे हैं देखों, इंप्रेस्ट और से तीन लाक पाउंड का, invoice है उसके उपर इंट्रेस्ट का यहाँ पर देखो percentage दिया वा है ना इसके लिए सब मच मच हुए है क्या क्या लगता है प्रीमियम कितना है 0.04 डॉलर 0.04 पर यूरो पर पाउंड इंटू कितना टका इंट्रेस्ट आएगा अभी तो देखो डॉलर में कनवाट हो गया यह समझो तुम लोग जब मैं इसको इससे multiply करता हूं तो इस इस नाओ वन लैक निए त्री लाक इंटू पॉइंट जिरो फॉर यह हो गया लोन के ओपर इतना पे करना पड़ेगा प्रीमियम के लिए लोन लिया अपने इंटू 5.5 पर सेंट कितना है 660 अब और एक controversy है बताता हूं क्या और एक controversy है वो भी बताता हूं फिलाल वो आज इस टूडेंट वो controversy दिखेगा नहीं इग्णोर हो जाएगा बट फिर भी मैं आप लोग के नजर में वो चीज़ ले आता हूं एंद फाइनल इमेरे जेब से जाने वाला है डॉलर 595 560 कि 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 इफ आइ चूज करनसी ऑप्षिन इफ आइचूज करनसी ऑप्षिन एफ पब्लिक समझे गया एफ पब्लिक एफ पब्लिक समझे गया अब सर कॉंट्रोवर्सी क्या है वो भी बता दो वो भी बता देता हूं आप लोगो क्या कॉंट्रोवर्सी है ना इसमें उन्हों पर संट पर आनम और इंटेश्ट करके इंस्ट्रीट ने शॉल्ट किया और हो गया जैसा मैंने बोला तुम लोग को दिखता भी नहीं और तुम लोग का इंसर आंसर आ गया हम समझ गए जादर दिवांग नहीं लगेंगे ओके नो प्रॉब्लम जैस्ट सब्सक्राइब करेंगा और फिर आपको बोलेगा आप उसको 302.75 करके सॉल्व करो यहां पर उसने बोला और वहीं लिया है इसके लिए अलग-अलग चीज़ें हुई है इसले बोल रहा हूं इंस्टीट के मॉड्यूल में इंस्टीट के सजेस्टिट में भी बता रहा हो य आपने वाला एक क्वेशन के उपर यहां पर अपनों ने भी देख लिया के कुछ ऐसे सिचुएशन जा पर एक्सराइज नॉन एकसराइज का भी सिचुएशन आ सकता है और अब अब चल रहे हैं लास्ट के उपर यह और यह लास्ट क्वेशन है तो दूम भी उतनी मचाएगा या तारहों मैं चाव सर तो यह है क्वेश्टिन नंबर क्या रहा है फॉटी लास्ट क्वेश्टिन इसके बाद आप समझ लीजिए क्या आपके सारे क्वेश्टिन होगे राइट शर्ण फिर अपन लोग एक मस्त एक एक क्वेश्टिन के पॉइंट्स जो भी है लेते लेते वी विल मेक आर ओन नोट्स रिलेटेट टू करन्सी ऑप्षिंज आज चलो फड़ा फड़ ए लिमिटेड ऑफ यूके हैं इंपोर्टेड सम्केमिकल वर्थ यूएस डॉलर तो चलो प्रिलिम्नरी पहले फाइंड करते हैं अभी इस क्व सब्सक्राइब अब इसी लेवल में मुझे पता चल जाएगा कि मैं को कॉल अप्शन लेना है कि पूट ऑप्शन अब बताओ चलो स्टार्ट कर रहा हूं मैं सल्यूशन ठीक है कौन कौन है इसमें अपने को पहले लिखी देने का भाई क्या लिखने का इंपोर्टर कौन है ignore पने अब इंवोईश कौन सी करंसी में जिससे मुझे पता चलता है कि करंसी है क्चौन सी कंट्री का है इंपर्टर कौन सी का है अख्याँ तो यह है यूके का विच पांड तो पिर दूसरा जो हमारा थे कि एक्स्पोडर टॉलर का हुआ यूके वाला इंपर्ट कर रहा एक्स्पोडर तो यूएस डॉलर वाना टन ओक इनवाइस क्या है वर्त यूएस डॉलर तो इनवाइस डॉलर में करन्सी किसका हुआ पाउंड का पाउंड वाला क्या है इंपोर्टर सिंपाल सो अगर आप इंपोर्टर है ठीक है अब आप देखेंगे कि आप को कौन से करन्सी में दियावा है तो देखो स्पॉर्ट रेट है फॉर्वर्ड एंड इंपोर्ट रेट्स आर उस डॉलर 1.56 16 मतलब कहना इससे पाउंड के टर्म्स में दियावा है सो तो करन्सी फॉर्टर रेट इस इन तर्म्स आफ पाउंड इस इन तर्म्स आफ पाउंड दाट इस वन पाउंड इक्वल तू जो भी है बरार गेने तो इसका मतलब सुनो जिसका currency risk है उसे के terms में दियावा है मतलब क्या होगा importer और importer के साथ का रइस कौन सा है home currency अगर home currency है तो अपन कॉन सा लेते हैं put option समझे क्या guys यह easy नहीं था यह कहानी में ट्विस्ट था बट अपना system बहुत clear है इसलिए अपने को तफलीक आएगा इच नहीं आपको टेंशन लेना ही नहीं समझे क्या क्या बोलते हो पबलिक आप उसको इंप्लिमेंट कर पाओ अब इधर मेरा मेरा format इतना मस्त रेड़ी है क्या मैं इंपोर्टर हूँ हाँ मुझे call लेना ही कि पूर लेना ही डिपेंड करता है कौन सा यह जो फॉरेक्स रेट्स है कौन से करंसी में सर्टमेस्टिक करंसी में तो फॉरेक्स रेट्स इन इंपोर्टर है डॉमेस्टिक करंसी इंपोर्टर हों करंसी आपको लेना है पूट अप्ष्ण मैं बला ना फिर दो लाइन बढ़के मुझे पता चल गया कि पूट अप्षिं लेना है कि कॉल अप्षिन में फिर देख आगे क्या बोला है question फिर क्या बोला है बॉर्विंग रेट्स इन युक एंड युएस आर सेवन पर्संट 6 पर्संट डिपॉसिटेश एक करन्सी ऑप्षिंस अर अवेलेबल अंडर विच वन ऑप्षिंट इस वर ग्रेट ब्रितन पाउंड 12500 अब सुनो मेरा जो यहां पे पेमेंट मेरको करना है है वो डॉलर में मेरा जो कॉंट्रेक्ट है वो जी बीपी में है अब तोड़ा राइता पहलेगा बस यहां पर वही है दॉप्षिंट प्रीमियम पॉर जी बीपी एट इस डॉलर पर जी बीपी इस जिरो पॉइस डॉलर 0.037 कॉल अप्षिंट 0.096 पुट ऑप्षिं अप अपने को बताए वी आपने को सम को सॉल्व करना है जिसका मैंने स्टाट तुमारे को दे दिया है अब प्लीज क्वेस्टिन को खले एक बार रीड कर लो फिर साथ में सॉल्व करेंगे इस क्वेस्टिन को जालो प्लीज रीड एवर्यबड़ी चलो सम को स्टार्ट करेंगे गाइस अब देखो तो बेसिक अपर लोग ने क्रैक कर लिया है कि वाई पूट ऑप्शिन यूज होने वाला है एंड वी आर दे इंपोर्टर्स बेसिकली एंड वी हैव तो मेंट पेमेंट इन डॉलर्स पट करंसी अपनी होम करंसी में दिया ह अब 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 सम को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं अब आ जाता है नेक्स्ट यहां पर उन्होंने देखो क्वेश्चन में क्या बुला है कि करंसी ओप्शिंस आर अवेलेबल अर अवेलेबल अंडर विच वन ऑप्शन कॉंट्राक्ट इस फॉर ग्रेंग ब्रिटेन पाउंड 12500 अब गेम है इधर थोड़ा बदलता है पता है क्यों क्योंकि आपका जो टोटल ट्रांजक्शन अमाउंट है जो इन्वाइस अमाउंट है वो है डॉलर में अब तक जित यह इशू अपने को नहीं आया था ठीक है पहली बार यह इशू आ है टैकल करेंगे कोई टेंचन नहीं है समी इसलिए हम लोग कर रहे है इस इशू को मैनेज करने के लिए सो मेरा ट्रंजक्शन एक्सपोजर है यूएस डॉलर में जबकि मेरा जो यहां पे कॉंट्रैक्ट है ऑप्शन का वो है ग्रेट ब्रिटेन पाउंड में अब नीचे भी देखो क्या लिख है वो लोग के दो ऑप्शन प्रीमियम for GBP at a strike price of US dollar 1.7 per GBP मतलब वो बोल रहा है strike price या exercise price इसको बोलते है is one great britain pound US dollar 1.7 के हिसाब से अपना freeze हुआ है कि यह price के हिसाब से अपने को payment करना है कोई tension नहीं है दूसरा यह सब के लिए अपन लोग ले रहे हैं put option जिसके लिए हम तो यह put option का हमारा price freeze किया है पर जिसके लिए हम premium pay कर रहे हैं dollar 0.096 का तो अब यह यह जो यहां पर मैंने लिखा है क्यों ना इसको अपने answer में solution में ल Great Britain pound and that is 12500 so one option contract is equal to pound 12500 right guys ठीक है ओके अपनने लिया है put option तो हमने यहां पर लिख लिया पूट option ठीक है जिसका exercise price है वन ग्रेट ब्रिटेन पाउंड इक्वल टू डॉलर 1.7 इस पर हम लोग ने freeze कर लिया यह हमारा exercise price हो गया strike price हो गया इस पर हम लोग ने freeze कर लिया हम हमारा payment इसके हिसाब से ही करेंगे फिर उसके बाद वो लोग ने दिया है इसके लिए अपने को premium pay करना पड़ेगा कितना premium pay करना पड़ेगा करके उन्होंने बोला है dollar 0.096 अब और एक चीज उन्होंने बहुत अच्छी दिया है कि total अपने को invoice amount बता दिया है 3,6,4,8,9,7 तो अब यह जो प्राइमाफ इसी information ने वो लिख दिया अब next question आएगा कि sir यहाँ पे कितने number of contracts करने है है so second point जब अपन लोग ने identify कर लिया है दिखो यहाँ पे भी जैसे मैंने तुम लोग बाता है था भी सबसे पहले तो आपको identify करना है call option के put option वह हम लोग ने identify कर लिया है फिर हम लोग जब basic लिखते हैं तो आ रहा है calculate number of contract options to be bought so आ जाओ यहाँ पे टोटल invoice amount डॉलर में है कांट्रैक्ट साइज पाउंड में है तो सर अब क्या करेगी यह तो comparable है नहीं apple to apple होना चाहिए apple to apple है नहीं यह तो देखो आप दोनों में से कुछ भी change कर सकते हो कोई problem नहीं है या तो आप contract size को convert कर दो dollar में या तो आप इसको convert कर दो dollar में या फिर आप इसको convert कर दो pound में choice is yours choice is yours and mine दोनों में answer सेम ही आएगा कोई tension की बात नहीं because eventually mathematically समझो ना तो दोनों सेम ही होने वाला है कोई problem नहीं ठीक है तो आपके उपर है अब आप इसको किसमें convert करना चाते हैं तो से for example मैं क्या करता हूं समझो आप बोलते हों कि sir contract size तो वो तो market का है तो fixed रहेगा contract size तो सेभी का है सेभी के हाथ में contract size रखना तो वो तो fixed रहेगा तो अपना sir invoice amount change कर देते हैं invoice amount अपने हाथ में तो you can do that also and आपको वाई से वर्षा करना है आप वो भी कर सकते हो कोई tension की बात नहीं है ठीक है तो आओ बोलो क्या करोगे आप so we will convert the invoice amount चलो वी वो convert तो पहले इदर लेक लेते हैं कि वाई since since invoice amount and contract size is not of same currency denomination therefore we can convert again I am telling you either of them either of them बट वो convert कैसे करना है यूजिंग strike price जी हाँ ठीक है so strike price के ओपर ही dependent है वही कितना payment जाने वाला है say for example मैं आपको बोलता हूं समझो न यह 12,500 पाउंस है तो यह 12,500 में मेरे को कितने डॉलर मिलेंगे पहले लॉजिकली बता रहा हूं फिर इसको अ प्रोसेस भी कनवर्ट कर देंगे लॉजिकली समझो मेरे पास 12,500 पाउंस है वो मेरे कितने डॉलर में कनवर्टिबल है उत्रहीं मेरा कवरेज हुआ बेसिकली सो मेरा 12,500 पाउंड एक पाउंड इस इकोल टू बहुस एक पाउंड इस इकोल टू यहां पे बोला है स्ट्राइक प्राइज 1.7 पर जीबीप तो 1.7 यूएस डॉलर में कनवर्टिबल है तो मेरे पास अगर 12,500 ग्रेट भी टेंड पाउंड है मल्टिप्लाइब बाई 1.7 में करता हो तो मतलब बेसिकली 21,250 डॉलर का एक साइज हुआ मेरे को यहां पे कितना टोटल कवरेज है 364,897 अगर मेरे को 364,897 को कवर करना है 21,250 का एक कॉंट्रेक्ट साइज है मतलब कहना इससे 17.17 कॉंट्रेक्ट्स का मेरे को जरुवत लगेगा समझे क्या एंड वाई से वर्सा करोगे तो भी आपको 17.17 ही आएगा अव मैं दिखाता हूँ बोथ मेथड्स करके आपको दिखा देता हूँ यहां पे है अपना डॉलर 364,897 एंड इसको मैं इधर कनवर्ट कर रहा हूँ तो मैं बोलता हूँ तो कितना आएगा यहां पे मैं बोलूंगा भाई बन पाउंड वन पाउंड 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 इक्वल तो डॉलर 1.7 बराबर यह मेरा स्ट्राइक प्राइज है अब मेरे पास है डॉलर सॉरी 12,500 पाउंड पाउंड इसका मतलब कितने डॉलर्स हुए सो 12,500 इंटू 1.7 और यहां पे लिख देंगे 21,250 तो देखो कितना कॉंट्राइक्ट्स आ रहा है मेरा यहां पे करो सो 364897 डिवाइड बाइ 21,250 एंट इस 17.17 कॉंट्राइक्ट्स अपोसिट साइट पे आजाओ अगर आप उल्टे तरीके से करो तो सपोज डॉलर 364897 को कनवर्ट करो पाउंड में यूजिंग अगेंस ट्रैक प्राइस तो सेम वन पाउंड इक्वल टू डॉलर 1.7 तो डॉलर 364897 स्वरी 364897 कितना हो जाएगा गर्ठ अब करो अप्लाए कोड़र 2375 इसको नहीं में वन पाउंड टू अब अब करो अप्लाए इसको तो तेरफॉर 0.7 तो जाएगा अब आपूर 2.645 अब करो अप्लाए हिसको तो तेरफॉर pound 214645 divide by pound 12500 is equal to and यह आ जाता है 17.17 contracts समझे तो टेंशन नहीं लेने का यह मैंने क्यों क्या बता है अब इससे आपका याद करने का टेंशन कहता हूं कि मैं जो मेरा invoice amount है उसको मैं convert करूं या फिर मेरे जो इदर मेरा lot का amount है उसको convert करूं यह आपको याद रखने की टेंशन की जरूत ही नहीं है क्योंकि आंसर तो दोनों में सेम ही जाने वाला है हाँ ध्यान में रखना है यूजिंग तो अगर स्ट्राइक प्राइस को आप सिस्टमेटिकल यूज कर लोगे न मैं आपको बता रहा हूं आपका काम हो जाएगा पेड़ा पार अपका हो जाएगा चलो सर यह भी बात एकदम अच्छी तरह से समझ में आ गए अब क्या तो अब 17.17 पार्ट कॉंट्रक्स तो अलाउड नहीं है तो अब कॉंट्रक्स 17 ही लोगे तो देर पर टोटल नंबर अफ कॉंट्रक्स टेकन तो कवर थे इन्वोईस अमाउंट is equal to 17.17 कॉंट्रक्स जिसमें अपन बोलेंगे 17 कॉंट्रक्स अपन लेंगे options का and .17 कॉंट्रक्स अपन लेंगे forward market का समझ में आया yes so that is what it means के भाई contracts आप round figure में ले सकते हो तो आपने 17 कॉंट्रक्स ले लिया पर बाकी का जो .17 कॉंट्रक्स है ना वो .17 कॉंट्रक्स आपको लेना पड़ेगा forward market exposure का ठीक है कोई problem नहीं है जो है वो है got it guys चल अब अपने को decide करना पड़ेगा भाई के कॉंसे नाव में तैरना है कॉंसे नाव में पैर रखना है तो इसका मतलब क्या सर देखो बता तो इसका मतलब क्या लिसन अब या तो contracts dollar में denominate करवा लो या तो contracts pound में denominate करवा दोनों में से अगर dollar में denominate करवा रहे हो contracts को तो इस system को follow करेंगे यह वाला first वाला case 1 contract in dollar contract size in dollar और part case 2 contract size in pound सर दोनों में से कोई भी लो आपको same answer आएगा उसका attention मतलब same answer आएगा बता तो दिया आपको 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 करके बता दिया तो सर अपने लोग dollar वाला लेते चल तो dollar वाला लेंगे आजाओ तो contract size dollar में जो मैं निकाल चुका हूं जो मैं निकाल चुका हूं विच्छ नतिंग बड़ इस इसको आज़ेज मैं इदर कॉपी कर रहा हूं कि अधे इस इसे मुझे मिल गया कि सत्रा पॉइंट कि सत्रा contracts सत्रा पॉइंट सत्रा contracts अब सुनो मैंने final कर लिया कि options मैं लेने वाला हूं for the 17 contracts forward market मैं लूँगा for the 0.17 contracts इसको लेटर ये वाले को अभी फिलाल मेरा focus forward है ही नहीं मेरा focus forward market है ही नहीं सो मैं forward market को रखता हूं side पे और मैं आ जाता हूं options market पे तो options के उपर आ जाओ 17 मेरे पास यहां पे contracts मैं ले रहा हूं उससे मेरा कितना coverage हो जाएगा देखो मेरे को चाहिए कि total dollar 364897 हो जाए बट मैं बोलता हूं मेरे 17 contracts into dollar 21250 तो कितना हुआ यह इतना मेरा coverage हो जाएगा 17 into 21250 dollar 361 250 covered by options covered by options जो बच्चे वह अपन लोग डाल देंगे forward में समझ में आ रहा है तुम लोग को ना guys 364897 कवर करने एक contract size है dollar 21250 का 17 अपन लोग option से कवर कर रहे है बच्चा जो है यहाँ पर आ जाएगा so which is dollar 364897 minus dollar 361250 so कितना cover हो जाएगा बाहर से 361250 minus 364897 and it is 3647 and it is dollar 3647 ठीक है guys so यह आपन लोग forward market से cover करेंगे 361250 covered by options using a strike price of 1.7 using a strike price of 1.7 तो मेरे जेप से जाने वाला है 361 dollar 361 250 बट मैं डॉलर वाला आदमी नहीं हूं मैं बाउंड वाला आदमी हूं मैं कितना मेरे को pay करना पड़ेगा so I know that मेरे मेरा final क्या हुआ है 1 pound equal to dollar 1.7 ना guys मेरा तो यह final हुआ है 1 GBP at a strike price of US dollar 1.7 so मेरा final हुआ है 1 pound equal to dollar 1.7 so dollar 361250 के लिए मेरा कितना pound रे वो जाएगा so 361250 divided by 1.7 pound 212500 में guys pound 212500 में मेरा 361250 dollar covered समझ में आया आपको this is like this covered by options and यह है covered by forward forward को मैं last में लेने वाला so pound 212500 मेरे जेब से देना पड़ेगा जिससे एक pound का dollar 1.7 freeze मेरे लिए तो 361250 मेरा आ गया मेरे पास okay उतना tension मेरा खतम अब premium अब premium calculation तो यह मेरा एक पहला options का calculation हो गया right दूसरा आपने को यह जो बचावाए dollar 364 उसका भी calculation करना है तो भी कर सकते हैं में को को problem चला उसका कर लेते हैं so first covered by options मेरे को तो मेरी currency में चाहिए मेरी currency कितनी है 212500 पाउंड है ना मेरी currency तो भाई यहां पर यह जो बंदा यह कहा का है a limited of UK तो अपने को तो उसकी currency में उसको बताना पड़ेगा तो बता दिया आपन लोग ने भाई तेरा covered by options 212500 अब आज हो second part के उपर and that is second covered by forward covered by forward देखो कितना है dollar 3647 to be covered by forward टिक है dollar 3647 to be covered by forward yes sir okay अगर ऐसा scenario है तो convert कर दा इसको पाउंड में उन्हाने देखो दिया वाई अपने को रेट six months का forward rate दिया वाई तो six months forward rate कितना है one pound equal to dollar one point five four five five slash one point five six zero nine one pound equal to dollar one point five four five five slash one अब इसको convert करना है तो अगें we will have to use our logics logics तो logics strong रखने का भाई क्या है logic आपका देखो इधर सुनो I need dollar three six four seven पर मेरे पास dollar नहीं मेरे पास तो pound है तो मैं क्या करूंगा देखो I need dollar three six four seven but I have pounds तो मैं क्या करूंगा therefore I will I will sell pound by dollar मार्केट में जाओंगा मेरे पास तो पाउंड है मैं तो UK का रेजरेंट हूं लो बाई dollar ओके इसमें अपना बेस करन्सी क्या है यह देखो नहीं यहां पे बेस करन्सी कौन है अपना करेक्ट पाउंड इस बेस करन्सी बढ़ा रहे तिंक रॉंड बेस करन्सी तो अपन लोग सेल कर रहे therefore अपन अपन बेस करन्सी को सेल कर रहे bank will buy base currency at bid rate which is one pound equal to dollar one point five four five five so therefore covered by forward क्या हो गया one pound equal to dollar one point five four five five dollar one point five four five five बस हो गया अपना कम dollar three six four seven नहीं आपे so कितना pound so three six four seven divide by one point five four five five and it is two three six zero pound two three six zero therefore covered by forward बहुत सारी चीज़े हो रही है पहले समझ लो फिर सिस्टम भी डाल देंगे या पहले समझने का काम कर लो समझ गया ना फिर सिस्टम हो जाएगा उसका टेंशन मत लेना covered by forward भी आ गया है अब लास्ट बचता है मेरा मेरे को कितना premium देना पड़ेगा तो मेरा जो टोटल यह देखो यह जो मेरा टोटल डॉलर three six four eight nine seven था ना वो मेरा पाउंड में मेरे को कितना मेरा पाउंड में आउट फ्लोगा वो मेरा कवर हो गया अब लास्ट बचता है calculation of premium उसका भी एक नया खेल है तो आज अब वह भी तो मेरा कॉस्टी है तो ठोड calculation of premium अब मैंने कितना कॉंट्राइक खरीद है सत्रा कॉंट्रेक्ट एक कॉंट्रेक्ट क्या है ग्रेट प्रिटेन पाउंड का है जिसमें अभी सुनो वन कॉंट्रेक्ट इस वर्थ पाउंड 12500 येस ओके मैं ले रहा हूं पूट ओप्शन पहले से एक लिए वन पाउंड इस एक्वल तू डॉलर 0.096 न पाउंड इस टू डॉलर 0.096 ये मुझे पता ही है so pound 12,500 मेरे को कितना dollar pay करना पड़ेगा for premium यार premium के लिए कितना dollar pay करना पड़ेगा मेरे को बोलो बोलो चल चल so 12,500 into 0.096 and it is dollar 1200 मेरे को as a premium pay करना पड़ेगा पर ये तो एक contract का हुआ न ये तो एक contract का हुआ per contract multiply by 17 contracts so therefore premium is equal to 1200 into 17 dollar 20,400 ये मेरा premium amount है है ये मेरा premium amount है समझ में आया आपको dollar 20,400 premium amount मैं तो UK का हूँ मुझे तो UK में चाहिए तो convert करना पड़ेगा प्रीमियम आज पे करना है तो प्रीमियम को convert आज के rate पे convert करना पड़ेगा तो यहां पर लिखेंगे अपन वी विल कनवर्ट अबाव प्रीमियम इन पाउंड एड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होई है spot rate क्योंकि प्रीमियम आज बरना है समझो इस बात को अलोव कि अगाइज समझें क्या गाइस act spot rate act spot rate spot rate देखो क्या दिया भाए 1 पाउंड इक्वल 2 1 पाउंड इक्वल 2 1.5617 dollar 1.5617 slash 1.5673 अब सुन लो ना मेरी बात दिद्गौर से द्यान से जड़ा सुन लो क्या लेना है सरी इस में भी अपने को वापस लॉजिक तो वही रहेगा देखो मेरे को चाहिए डॉलर मेरे पास है पाउंड मैं क्या करूंगा सेल पाउंड बाई डॉलर यहां भी वही क्या था आई नीड दिस बट आई है पाउंड सो आई विल सेल पाउंड सेम सेम चीज यहां पे भी है निखले ता हूंग आपे भी है आई नीड प्रीमियम पे करना है ना तो प्रीमियम पे करने के लिए डॉलर ट्वेंटी ताउजन पूर हंट्र बट आई है पाउंड सो आई विल गो तो दे बैंक एंड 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 क्या करूंगा मैं सिंपल है बॉस सेल पांड करूंगा बेटा सेल पांड करूंगा बाय डॉलर याद रखना मेरा बेस करन्सी कौन है आपन सेल करेंगे बैंक विल बाय अट बेट रेट फाइनल क्या हो गया अपने को चाहिए डॉलर ट्वेंटी ताउजन फोर हंड कितने पांड की जरुवत है अपने को 20,400 दिवाइड बाइ 1.5617 13063 पांड ठीक है बस और क्या ची आपको लाइफ में ये हो गया मेरा प्रीमियम आउट फ्लो यूजिंग करंसी ओप्षिंज क्या होगा आउ देखते हैं एक प्रीमियम का अमांड गया कितना कितना डौ पांड 10 063 मुझे तो मेरी ने मेरा जाने वाला या मरा जाने 2360 और उसके भी पहले वाला options के तुरू 212500 212500 so as per options market क्या आता है answer 212500 2360 13063 पाउंड 227923 धन्यवाद इसी के साथ complete होता है आपका currency options अब अपने को क्या करना है इसको एक systematic format में ढाल देना है बना देना है तो मैंने क्या किया है पहले आपको logically sums करवा दिया है सब आप लोग को clear करवा दिया है अब खाली systematically step by step चीजों को in terms of a format convert करते जाना है so that exam में आप directly वो format भी use करें आपको किसी पकार का कोई problem नहीं होगा I hope we are clear with this अब जो भी अपन लोग ने किया ना उसका मैं एक format लिखवाने वाला हूं लिंक पे आप लोगो इसका format जो मैंने इधर है वो आप लोगो मोटा मोटा मिल जाएगा चाहिए मेरी तरफ से लिखा हुआ तो मैं आराम आराम से आप लोगो हरे question से pick-up करते हैं क्या का important point है वैसे करके पूरा बना ठीक है चल्ट सो अब आपको वो बैठना है you can continue with this पूरा डीटेल वाला या फिर आप यहां से ही directly कर सकते हो टाइम कम है तो and you will be okay as well main क्या था जो अभी जो अपन लोग ने चार पाच question के वह एकदम दिवाग में सेट हो गए logically अपन लोग ने कर लिए that's what you want yeah that's what the confidence is required for और पूरा का पूरा module हो गया अब मैं फिर वह स्टार्ट करता हूं कुछ लोगों के लिए इन केस आपको जाना हो तो अब जा सकते हैं कि किसको बैठना है एंड तक पुड़ा देखना है क्या कैसे बन रहा है you are welcome स्पीड बढ़ा दो बिंदास बढ़ाय होगा फिर भी अब टाइम है डाट वी मेक दो होल सिस्टेमाटिक फॉर्माट एस पर दो गिवन क्वेस्टिट इस थे चलो बनाएंगे स्टार्ट करते हैं तो ना अपने स्टार्ट किया यह समझने के लिए पहले कि इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है तो अपना स्टेप वन काइंड हो गया कि यह इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है अपने को तो आइडेंटिफाई क्या इडेंटिफाई करना है अपने को वेदर यह हमारा सामने वाला पार्टी इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है अगर यह इंपोर्टर है सुनो अलो अगर यह इंपोर्टर है देन इ सौ और के इंपोर्टर एस्टू बाइब फॉरण करसी या बेसिकली उसको पे करना है फॉरण करन्सी में राइट यह है फॉरेन करन्सी पे करना है तो अब उसको डिसाइड करना मैं call option लूँ के put option लूँ तो वो बोलता है मेरे पास दो option है मतलब किस basis पे decide होगा यह कि जो rate दियावा है question में वो foreign currency के terms में है या home currency के terms में है तो रेट एक फॉरेक्स रेट वो बोलता है तो फॉरेक्स रेट गिवन इड़ ग्वेस्तिन इस इन तर्म अगर यहां पे इस इन in terms of foreign currency, he will take a call option and if it is in terms of home currency, he will take a put option. जबन समझ में आ गई बाद यह सर समझ में आ गई बाद कन्टीनिव करते हैं कि यहां पर लिखते हैं इंपोर्टर अब यहां पर लोग बोलेंगे दैट इफ ए इप करन सी इंक्रीज़ इस कि वी विल कॉल ऑप्षिन के लिया चलो कॉल और पुट दोनों का इसमें अलग-अलग कर देता हूं मैं कि यहां पर दो करन्सीज है मेरे पास और उसको मैं डिवाइड कर दे रहा हूं कॉल लिया तो पुट लिया तो कि कॉल लिया है तो इफ करन्सी रेट राइस तो अपन क्या करेंगे यस वी विल एक्सराइज दा ओप्षिन वी विल एक्सराइज दा ओप्षिन एल्स इट विल लाप्षिन यस वी विल नॉट एक्सराइज दा ओप्षिन एल्स विल नॉट एक्सराइज दाप्षिन तो अग्स नॉट एख्षिन इधर ओप्षिन हो जाएगा इफ करंसी रेट फॉल्स वी विल एक्सरसाइज दॉप्शन यह सब तुम गो लोको समझा चुका हूँ मैं खले भी नोट्स बना रहा हूँ झाल्स लेट वील नोट शपस्रसाइज यह स्वील नोट शपस्रस्ट जो एक्ट्रीब चॉल्यट झाल्स इस बस्राइब ड़न और एक्स रेट इस गिविन इन टर्म्स ओफ एन गरंसी का मतलब कि हैं वन से ल пару और एक्जाम्ब सैh तो रुपीज ग्यर्ण क्योंदिदी यह इंडिया के लिए सपोस्फ yaptrilli के लिए इंडिया का उसको रिए वकरिट मारेरो कि वह रिसीव करने वाला है फॉरेंट करेंसी गाइस तो अगर वह रिसीव करने वाला है तो क्या होने वाला है बोलो अगर फॉरेक्स रेट गिवन इन दो कोस्टन इस इन तर्म्स ओफ ओगे फॉरेंट करन्सी या होम करन्सी अगे यहां पर भी फॉरेंट करन्सी के टर्म्स में हुआ यहां पर उल्टा इट विल बी विल टेक अ पुट ऑप्शिन और होम करन्सी के टर्म्स में हुआ तो भी विल टेक अ कॉल ऑप्शन और यह तुम लोग को सब मैं एक्जाम्पल के तुरू समझा जुका हूं पता दूं मैं आपको खा लिए यहां पर भी एक्सपोर्टर के लिए सेम चीज लिख लिए देते हैं अपन पुट पॉट पॉट सेम इफ करन्सी रेट पॉल्स विल एक्सराइज दॉप्शन एल्स विल नॉट एक्सराइज यहां पर अल्मुस्ट सब लिखना तो सेमी है विकें जस्ट सबसे पहला चीज जो होता है वह यही होता है आइडेंटिफाइब कर पाना एंड आम हैपी डैट वह वाला पार्ट अपने को अच्छी तरह से भली भाती समझ चुका है कि कि डान भाई डान नेक्स्ट और अब आपन लोग जैसे से क्वेश्चन करते गए क्या-क्या सीखते गए क्वेश्चन से अपने को क्लूज मिलने वाला इतना याद रखना जितना अपन लोग क्वेश्चन को ही करेंगे कि चलोगे मेरा एक्जाम्पल था मौरिस लिमिटेड वाला इससे अपन लोग ने क्या सीखा इससे जो चीज चीज लिए वह अपन लोग ने इस अपन लोग ने फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के ओपर गए यहां पर अपन लोग में देखा कि यार अब चलोग नाव यहां पर आपन लोग ने क्या सीखा चलोग लेट फाइंट आट आओ यहां पर भी कॉल और पूट अप्शन पूट और अफिर अब यहां पर लोग ने सीखा स्टेप टू में क्या फाइंड आट करना के मेरा कॉंट्रैक्ट कितना साइज कितने नंबर आफ कॉंट्रैक्ट मेरे को लेने हैं यहां पर मैं लिख दूंगा सेकंड पाट जैसे मेरे मैजिक बूक में भी है सब्सक्राइब करना है कितना नंबर आफ ऑप्शन कॉंट्रैक्ट आएगा कैल्कुले नंबर आफ ऑप्शन कॉंट्रैक्ट कॉंट्रैक्ट कुछ केसिज में स्टैप वन पर गेम कता हो जाएगा कुछ टीक है। लोग ने find out कर लिया क्या है options इधर है ना एक दो points मैं तुम लोगों को लिखवा ही देता हूँ के नोट इफ नो इन्फो इस गिवन इप अजूम्ड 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 आप्शन इस एक्सर्साइब ब्रावर है जाये है second if option is exercised तो क्या होगा बता है premium if option is not exercised तो premium अपना खर्चा हो जाए हो exercised then our cost will be yeah then the final will be the final payment will be then finalization will be based on spot rate prevailing on that date prevailing on date of lapsing options but premium cost will be added or deducted अगर कुछ payment मिलने वाला है तो deducted otherwise added अब आ जाते हैं अपने लोग step 2 के उपर step 2 बोलता है learn to calculate number of contracts calculation of number of contracts यहाँ पर मैंने आप लोग को बताया था क्या के invoice amount अपने, contract size डिक मैं अब इक, अब तक क्या है वाला है झाला एंभा, not contract size should be of same currency. दोनों में से एक को convert कर दो. दोनों में से एक में using the strike price. Convert either into other using strike slash exercise price. बहुत important point है. बहुत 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 important point है. कुछ भी invoice amount को भी आप कर सकते हो contract size को भी आप convert कर सकते हो उसमें कोई problem नहीं है. अब question 33 में ना एक peculiarity है. उन्होंने दिया ही नहीं है lot size कौन सी currency में है. देखो आप question देखो 33 कौलो देखो उन्होंने दिया ही नहीं है कि lot size कौन से currency में. तो कैसे पता चलेगा कि कौन से currency में दिया ही है. सो देखो यहां तो strike price jy दो currency है एक rupees है एक jpy है अगर strike price या premium जो है वो आपको jpy में दिया है मतलब इसका मतलब that the lot size is in the other currency which is rupees अपने case में. So, so if note no.3 note इसको इदर लिख ले था हूँ note 1, note 2, note 3 if lot size currency not given. क्या करोगे lot size currency अगर नहीं दिया है not given then it will be interpreted as under it will be based on the other यह बोलेंगे अपन opposite currency of which premium rate is given. común example Cn 33 premium JPY 0.013 let me take a look exactly premium 0.098 that is lot size opposite currency rupees samjhe that is lot size opposite currency that is rupees that is in rupees samajh mein aya guys that is in rupees up next up next next kya hai ke if number of contracts is in decimals step 3 if number of contracts is in decimals to phir kya hooga dhyan se samajna we will round off to earlier number and balance will be hedged through correct forward contract balance will be hedged through forward contract contract sir example de do sure apna wala example lete hai 17.17 example if contract size equal to 17.17 contract contract then in that case what will happen 17 contract through options 0.17 contract through forward market Sumo पर अमांट कोड़ नुझ पोप्टोंस and दूसरा रalar कॉपत ह降 Talk दो्सरा काॉर र रमांट कोड़ गांट कोड दूरोंसे हैं दूझिंव्ट रेया हैं मत्यों म्हतं से लिफ जक चौर अव मत्या हूआ ? अब अमाउंट कवर्ड त्रू ऑप्षिंज क्या है कि फाइनल कि नंबर ओफ लॉट्स जैसे अपना सेविंटीन हुआ था जो राउंडेड ओफ है कि मल्टिप्लाइब आए दे कॉंट्रेक्ट साइस एक फिर जो बज गया हुँ crafts皆様 खिड़े भूज गया है वन मेरा रिमेंग तुर जिए मेरा बच किटना गया है फिर देखुआ टोटल इन वाइस अमांट किटना चाहता है टोचल इन वाइस अमॉन लेस अमैंट कवर्ड त्रू आप्शिंग श들이 फिर भूमुज। त्याहिए यह अपने को गवर्थू फॉर्वर्वर्ड मार्केट त्याहिए त्याहिए अब मेरे पास आ जाता है लास्ट चीज और डाट इस प्रीमियम भी तो मेरे को पे करना पड़ेगा ना विट्टा सो अब मेरा कैल्कुलेशन आएगा ट्वर्ड्स कैल्कुलेशन और प्रीमियम अब प्रीमियम का कैल्कुलेशन देखते हैं जो हुआ लेट सिववाट इस माइप्रीमियम कैल्कुलेशन बिड़ा तो सो देखो मैंने अभी तक दो एक्जाम्पल दिये उन दो एक्जाम्पल को मैं ले सकता हूं तू ती रीच तू माइ प्रोफोर्मा औफ प्रीमियम कैल्कुलेशन देखो अभी मैंने जो कैल्कुलेशन किया था उसमें सीन किया था पता है क्या यह कल्कुलेशन ओफ प्रीमियम वन कॉंट्रेक्ट वॉज ऑफ पाउंड ठीक है बट जो प्रीमियम का अमाउंट दिया था डैट वस इन दे अधर करेंसी राइट तो अपने को देखो क्या करना पड़ा पहले अपन लोग ने देखा कि मेरा कॉंट्रेक्ट साइज कितना है पाउंड ट्वेल थाउजन फाउजन फाउंड उसको मैंने मल्टिप्लाई किया प्रीमियम के अमाउंट से जो की था डॉलर बरा रहे तो देखो इधर जो भी हो रहा है वो मैं करते जाता हूं जो मेरा कॉंट्रेक्ट साइस गट बायद प्रीमियम जिसको मैंने मल्टिप्लाई किया मेरे नमबर अफ पॉंट्रेक्ट के साथ राइट यहाँ पे यहाँ पे ले गॉंट्रेक्ट साइज यहां पर I will say contract size तो मेरा contract size मेरे example में कितना था 12500 pounds multiply by contract size तो contract size कितना था पाउंड 12500 फिर देखो अगे उसको अपन लोग ने किसके साथ multiply किया देखो प्रीमियम अमाउंट अब प्रीमियम अमाउंट कौन से उसमें था डॉलर में था यहां पर ध्यान रखना है इफ प्रीमियम अमाउंट इस इन सम अधर करंसी तो मेरको डूसरे करंसी का मिला रेट इन्टु नम्बर अफ कॉंट्रेक्स किया फिर मेरको इसको वापस पॉट्रेट पे लाना पडा समझे तो अधर कॉंट्रेक्स आइस मुल्टिप्लाइ बाइ प्रीमियम अमाउंट इस वाज इन अधर दन कॉंट्रेक्स आइस करंसी है नहा या इदर लिख दे तो इन पीमियम अमाउंट नॉट इन होम करंसी ठीक है मल्टिप्लाइ बाइ फिर कितने नंबर ओफ लॉट्स थे ये जो इदर फिगर आता है इसको अपने को लाना पड़ेगा इदर आतत्हś पॉत ररे म्लटिप्ले इन कैंते और अंगर समझतो ये इन क्यूंत्स पॉत्ट्रेट क्यों ये को लाना पड़ेगा? multiply by portrait क्यों करना पड़ा to bring it at contract size currency to bring at contract size currency and यहाँ पर contract size into premium amount और यह in current contract size currency only तो यह contract size की currency में है अगर तो फिर tension नहीं तो number of lot से multiply कर लो और अपको जो answer आया वो आपका premium का ही amount होगा in that particular currency got it guys समझ में आ रही है बाते इसको एक better way में अगर term करना हो मेरे को तो I'll say that यहाँ पर अपन लोग इसको denote कर देते हैं in terms of अगर समझो मेरा यहाँ पर contract size क्या था pound का 12,500 into 0.096 dollar into number of lots करते ही यह dollar में convert हो गया फिर इसको अपने को contract size currency पर लाना पड़ा right so यहाँ पर अपनो बोल देंगे that contract size contract size is in home currency and at the other end contract size not in home currency okay बस इसी के साथ अपना total outflow as per currency options आ जाएगा क्या आ जाएगा मेरा यहाँ पर cost as per currency options दूसरा forward market तीसरा जो इन्वाइस से cover नहीं हो पाया और uncovered basically अन्वाद आमाँ then प्रेमिम अमाँ अमाँ असवेल दम दो यह हो गया मेरा टोटल आउट फ्लो एस पर करन्सी ऑप्शन कभी कभी इंट्रेस्ट वो लोग बोलते हैं तो इंट्रेस्ट भी कैल्कुलेट कर सकते हों इंट्रेस्ट रेट गीवन दें इंट्रेस्ट ओन प्रीमियम कर सकते हों कैल्कुलेट इंट्रेस्ट ओन प्रीमियम विल बेस्ट ओन बॉरोइंग रेट यह अपन लोग ने अभी वो सम में देखा था ना सो वो था मेरा बॉरोइंग रेट बॉरोइंग इंट्रेस्ट रेट इंट्व जो भी आपका प्रीमियम अमाउंट था देखा इंट्व दिरेश्ट कि रूंट्रेस्ट डॉरोइंग प्रीमियम हर एंट्रेस्ट इंट्रेस्ट कॉपे ऋक्यूस्ट इंट्रेस्टL ग्यूस्ट ओन्ट्ट्ट्ट duration of option इसी के साथ currency options भी complete एंड डन सो अब खली एक बार गोत्रू कर लेना सब questions को बस यह यह जो लेक्चर आज लिया है उसको वापस दू तीन बार देखना सारे questions आई तिंग तरहली डन वो सम राइट 3036 यह आप कोई भी सम उठाओ कैसे भी इसको solve कर सकते हो we have the format we have solved all the sums logically यह वाला एक सम था इसका format खली बना लेते हैं कि वह देखो अपने को पता exercise price क्या प्रीमियम क्या है इसका format बना लेते हैं कि जब कि अगरे कि तो कि फॉर्मैट कि अगरे कि फॉर्प्षिंश कि यहां पर देखो क्या आएगा यह अपना फॉर्मैट डाल देना होगा है कि अगर अगर आपको exercise करना है नहीं करना है option तो इधर येस या नो आएगा बेज़ डॉन के वो कॉल आप्शन है कि पुट आप्शन है टोटल पेमेंट ध्यान रखना आप लोग जो भी होगा प्लस प्रीमियम एड करना मत भूलना प्लस प्रीमियम आड़ करना मत भूलना ठीक है ना जो जो भी आएगा अगर आप लोग exercise कर रहे हो तो आपका strike price right otherwise जो original spot rate चल रहे है वो जो भी scene है तो इधर चाहिए तो आपन लेख सकते है if yes तो strike price if no then prevailing spot price इसकी बाद जो amount आएगा वो probability से multiply करोगे and you will get the total and you will get the total चल बाई समाप इसी के साथ पूरा format options का अब कोई भी question कहां से भी आने दो I am sure you are able to crack it for sure so लगा अपने को time but it was all worth it definitely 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 let me know how was it sorry questions done sorry concepts जो इसमें possible है जो institute पूच सकता है और क्या चाहिए बोलो चाहिए so let me know how was the session और कुछ आपको ऐसे ही detailed वाले lectures चाहिए तो मुझे जरूर बताना आपके लिए आलते रहेंगे बताते रहेंगे comment जरूर करना कैसा लगा lecture and stay tuned सारे lectures के सारे chapters के revision lectures you are going to get on my youtube channel and चलो take care keep smiling notes जो भी है मेरे telegram channel से मिल जाहेंगे you can take it from there hasta la vista thank you so much bye